हरे Krishna. मैं बहुत कृतज्ञ हूँ शिक्षाष्टकम प्रभु का और आप सब नासिक भक्तों का कि आज मुझे नरसिंहदेव के पावन अवसर पर, उनके आविर्भाव के पावन अवसर पर कुछ उनकी महिमा के बारे में कहने का मौका मिला है। और जो शिक्षाष्टकम प्रभु ने मेरे बारे में परिचय दिया है वो वास्तव में उनकी महिमा है कि वो भक्तों में इतने सारे सद्गुण देखते हैं। वास्तव में जो भक्तों से मुझे प्रेरणा मिलती है उनमें से शिक्षाष्टकम प्रभु प्रधान है। मैं <clears throat> और मेरे भक्ति में भक्ति में लगभग आठ दस सालों से मुझसे वरिष्ठ है, पर फिर भी मुझे एक मित्र मानते हैं। और जब मैंने आ, उनका पहला प्रवचन सुना था, लगभग आई थिंक मैं छः महीने या आठ महीने तब तक Krishna भक्ति में था, और जब उनका पहला प्रवचन मैंने सुना था तो मुझे लगा था कि आ, कोई इतना प्रसन्न चित्त होके इतना मधुर प्रवचन कैसे दे सकता है। It is cheerfulness struck me. तो उसके बाद में भी उनके जीवन के बारे में पता चला किस प्रकार से वो पहले एक भारत की एयरफोर्स में योद्धा थे और अभी ये Krishna व Krishna की सेना में अभी योद्धा है। तो मैं सोचता हूँ कि जब भी मैं नासिक आता हूँ, नासिक मेरे लिए भौतिक स्तर से मेरे पिताजी, मेरे, मेरा वहाँ पे घर है, पर आध्यात्मिक स्तर से I see the Nashik temple as a battlefield of love, कि जो प्रचार का भाव है, जो प्रचार का भाव ऐसे है कि संघर्ष से नहीं, स्नेह से, एक स्नेहपूर्ण वातावरण से किस प्रकार से हम ज-, हम जो Krishna का प्रेम है वह दर्शा सकते हैं हमारे वचनों से। हमने जो मंदिर में वातावरण निर्मित किया है, जो भक्तों के, भक्तों में संबंध किया है, उनके जो गीतामृतम के जो क्लासेस दिया करते थे वो, वो जग प्रसिद्ध है। और मैं कई बार Bhagavad-gītā पे लिखता हूँ अलग-अलग लेख, पर वो गीता के लेखों, गीता के एक-एक श्लोक पे इतना विस्तार करते हैं तो कभी मुझे आश्चर्य हो जाता है कि एक श्लोक पे कभी-कभी दस, बीस, पच्चीस क्लासेस वो देते हैं और हर जो क्लास है विस्तारित रूप से ज्ञान और माधुर्य से भरा होता है। और मैं कृतज्ञ हूँ कि ऐसे एक प्रेरणादायक और एग्जाम्पलरी आदर्श वरिष्ठ गुरु भाई की सेवा करने का मुझे मौका वो बार-बार देते हैं। तो आज मैं नरसिंहदेव के आविर्भाव के दृष्टि पर मैं वो पूरी लीला नहीं बताऊंगा, पर मैं एक अलग दृष्टि से देखना देख, मैं सोच रहा था कि हम भक्ति में दो चीजें देखते हैं। एक दृष्टि से है कि हमें कैसे भगवान से प्रेम करना है, कैसे हमें भक्ति का उद्धार करना है, पर दूसरा है कि भगवान हमसे किस तरह से प्रेम करते हैं। और ये हम देख सकते हैं किस तरह से भगवान अपने महान भक्तों से प्रेम करते हैं। तो मैं जब इस नरसिंह चतुर्दशी की तैयारी के लिए नरसिंह लीला पढ़ रहा था, उसका मनन कर रहा था, तो मैंने कई बार प्रहलाद महाराज के प्रार्थनाओं पे, पे मनन किया है, उनका स्मरण किया है, उन पे प्रवचन दिए हैं। पर इस बार मैं सोचा कि जो प्रहलाद ने जो प्रार्थनाएं की है उसके बाद में नरसिंहदेव क्या कहते हैं, उनके वचन क्या है और उनके वचनों से हम उनके बारे में क्या समझ सकते हैं, उसके बारे में हम थोड़ी चर्चा करेंगे। तो नरसिंहदेव के हृदय में क्या है वास्तव में, जो प्रहलाद महाराज की महिमा है वास्तव में ये भागवतम के दशम स्कंद में काफी विस्तार से आती है। किस तरह से बहुत भीषण परिस्थिति, बहुत विपरीत परिस्थितियों में अपने जान को जोखिम में डालकर वे भगवान के प्रति अपना, अपनी भक्ति सुदृढ़ रखते हैं। तो यह सब होने के बाद किस तरह से भगवान उनका प्रतिसाद करते हैं। तो अभी कई श्लोक है, ये सारे श्लोक हम नहीं ले पाएंगे, पर मैं आज चार पांच श्लोक लेने का प्रयास करूंगा। तो तीन श्लोक जो है नरसिंहदेव बोलते हैं सातवें स्कंद के नौवें अध्याय में। सातवें स्कंद का नौवां अध्याय जो है वह नरसिंहदेव की लीला अभी खत्म हो गई है एक तरह से, मतलब नरसिंहदेव ने हिरण्यकशिपु का वध कर दिया है, वो आठवें अध्याय में होता है। फिर नौवें अध्याय में प्रहलाद प्रार्थना अर्पण, अर्पित करते हैं और फिर नरसिंहदेव क्रुद्ध है, वो शांत हो जाते हैं। फिर उसके बाद में नरसिंहदेव अपना हृदय प्रकट करते हैं और वो कहते हैं कि हे प्रहलाद, तुम्हारा कल्याण हो, तुम एक आदर्श भक्त हो और तुम, तुम्हारे जो भी इच्छा में है मैं पूरी करूंगा। और उसके बाद में प्रहलाद कुछ बोलते हैं, वो दसवें स्कंद में आता है और फिर उसका जवाब जो है नरसिंहदेव देते हैं। तो जो दशम स्कंद में नरसिंहदेव जो जवाब दे रहे हैं उसकी मैं अभी चर्चा करूंगा। और ये दो मैं जो एक जो श्लोक है भागवतम से स्क्रीन शेयर पे दिखाऊंगा और फिर उसके बाद में एक पावर पॉइंट है जो मैं एक व्हाइट बोर्ड के तरह से इस्तेमाल करूंगा। व्हाइट बोर्ड मतलब मैं उस पे जैसे हम प्रवचन हो रहा है वैसे कुछ लिखूंगा वहां पे। तो ये जो शुरू होता है सात, दस, सातवें स्कंद के दशम अध्याय के अठारहवें श्लोक से। तो यहाँ पे वे तेईसवें श्लोक तक कुछ बोलते हैं। तो ये छह श्लोक आज मैं पे चर्चा करने का प्रयास करूंगा, हर एक श्लोक पे लगभग सात आठ मिनट।
तो हर एक श्लोक पे जो बोलने के बाद अगर किसी को कुछ कमेंट है या सवाल है तो उसके लिए हम दो तीन मिनट रख सकते हैं। तो यहाँ पे पहले प्रहलाद क्या बोलते हैं? श्री प्रहलाद को भगवान बोलते हैं, श्री भगवान उवाच त्रिसप्तभि पिता पूता पितृभि सहते नघ यत् साधोस्य कुले जातो भवान वै कुल पावनः। तो यहाँ पे कहते हैं प्रहलाद ने एक इच्छा व्यक्त की है कि हे प्रभु, मेरे पिता जो थे वो बड़े असुर थे, पर उन्होंने आपके प्रति, उन्होंने आपके प्रति बड़ी घृणा की, आपके प्रति नफरत किया, पर फिर भी आप उनका उद्धार कीजिए। तो भगवान जवाब देते हैं त्रिसप्त भी पिता पूता, कि त्रिसप्त, सात मतलब सप्त मतलब सात, त्रि मतलब तीन, तो 21 पीढ़ियों के लिए पिता पूता। तो पिता यहाँ पे केवल पिता नहीं होता है, हमारे पूर्वज जो होते हैं, पितृ होते हैं, वो सब पच्चीस इक्कीस पीढ़ियों के लिए पितृ भी सहते अनघ, उनके साथ वे सब पावन हो जाएंगे। अनघ, अघ मतलब जो पाप होता है, अनघ मतलब जैसे अघासुर बड़े पाप पूर्ण वाला आसुर था, अनघ मतलब है अर्जुन, अनघा आप पूरे पाप, सॉरी अर्जुन नहीं प्रहलाद, आप पाप से मुक्त हो। यत् साधोस्य कुले जातो, कि अगर कोई साधु होता है उनके कुल में, अगर, अगर किसी कुल में कोई साधु जन्म होता है, कोई महान भक्त जो जन्म होता है, तो वो सारे जो होते हैं 21 पीढ़ियां पावन हो जाती है। और उदाहरण दे रहे, भवान वै कुल पावनः, जिस तरह से है प्रहलाद, आप कुल पावन हो, आप आपके कुल का उद्धार कर रहे हो। और भगवान यहाँ पे ये शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं भवान। तो जो संस्कृत में होता है भवान, ये बहुत आदरपूर्व, आदरपूर्व उद्देश्य होता है द्वितीय व्यक्ति के प्रति। जैसे Hindi इंग्लिश में हम सबको यू बोलते हैं, पर Hindi में तुम होता है और आप होता है। तो तुम का समान संस्कृत में त्वाम होता है और आप का समान जो है वह भवान होता है। तो यहाँ पे भक्त प्रहलाद से बात कर रहे हैं और हम, हम इस चित्र का हमारे मन में कल्पना कर सकते हैं कि अभी नरसिंहदेव बड़े ही महाकाय और शक्तिशाली भगवान नारायण विष्णु Krishna है और प्रहलाद छोटे से पांच साल के बालक है। और प्रहलाद को भगवान क्या बोल रहे हैं? भवान, आप प्रहलाद जो हो आप कुल पावन हो। तो यहाँ पे भगवान क्या कर रहे हैं? भगवान प्रहलाद की इच्छा न केवल पूरी हो, हो, हो रही, उसका आश्वासन दे रहे हैं कि तुम्हें पूछने की भी जरूरत नहीं है। वो कह रहे हैं कि उसके बावजूद ही जो तुम्हारी इच्छा है ये जरूर पूरी हो जाएगी, ऐसे उसका वादा कर रहे हैं वो।
तो हम चर्चा करेंगे यहाँ पे इस तरह से कि how Nṛsiṁhadeva's words reveal his heart, कि नरसिंहदेव के जो हृदय है वो कैसे उनके वचनों से प्रकट होता है। कि जब हम, हम किसी से संबंध जोड़ने का प्रयास करते हैं तो वास्तव में उनके हृदय में क्या है ये समझना मुश्किल होता है। तो एक महत्वपूर्ण झलक मिलती है उनके हृदय की उनके वचनों के द्वारा। तो यहाँ पे हम कई बार देखते हैं कि भक्त भागवतम में भगवान को बहुत प्रार्थनाएं करते हैं और वे महत्वपूर्ण है जिससे कि हम हमारी भक्ति जागृत करें, हम व्यक्त करें। पर यहाँ पे हम देखेंगे कि प्रहलाद के प्रति भगवान कैसे अपनी, अपनी जो अपना जो प्रेम है, अपना जो स्नेह है, अपना जो वात्सल्य है, किस तरह से वो व्यक्त कर रहे हैं। तो ये श्लोक है यहाँ पे, इस श्लोक का भाव क्या है यहाँ पे कि हाउ ब्लेसिंग बिफोर सीकिंग, कि यहाँ पे जो प्रहलाद कह रहे हैं कि मैं ये मांग रहा हूं, पर वो मांगने के पहले ही भगवान कह रहे हैं मैं आपको ये दे देता हूं। तो सब भक्तों के जीवन में कभी-कभी ये संशय होता है कि हम कहते हैं कि हमें, um, वी सीक प्योर डिवोशन, कि हम सोचते हैं कि हमें शुद्ध भक्ति चाहिए, हमें शुद्ध भक्ति करनी चाहिए। मतलब क्या कि हमें कोई भौतिक इच्छाएं नहीं होनी चाहिए। पर क्या है, हमें भौतिक, भले ही हम कहें कि मुझे भौतिक तृप्ति नहीं चाहिए, पर क्या है इसमें दो चीजें हैं, मटीरियल ग्रेटिफिकेशन मतलब भौतिक भोग, और उसके बाद मटीरियल वेलबींग। कि भौतिक दृष्टि से भले ही हमें बहुत सी इंद्रिय तृप्ति नहीं चाहिए, पर भौतिक दृष्टि से जो मूल, मूल स्तर पे, बेसिक लेवल पे जो हम कह सकते हैं जो जरूरतें हैं पूरी होना, भौतिक दृष्टि से खुशहाली होना, यह एक तरह से जरूर, जरूरी है। अगर कोई व्यक्ति हमेशा, सॉरी मेरा स्क्रीन शेयर हो रहा है यहाँ पे या नहीं? ओ
नहीं प्रभु, नहीं हो रहा है।
okay sorry, so oh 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 that is strange. Okay, तो ब्लेसिंग कम्स बिफोर सीकिंग, ये भगवान की महिमा है कि हम चाहते हैं कि हम, अ, शुद्ध भक्ति प्राप्त करें। और शुद्ध भक्ति मतलब क्या है कि हम भौतिक, भौतिक हमें क्या बताया जाता है कि भौतिक इच्छाओं से भगवान के पास मत जाओ, केवल शुद्ध भक्ति की काम, अ, की इच्छा रखो। पर फिर भी भौतिक स्तर पे हमें कुछ हद तक तो जरूरतें होती है। अगर हमेशा कोई व्यक्ति बीमार रहता है, अगर व्यक्ति बहुत कमजोर रहता है, व्यक्ति के सारे रिश्-, रिश्ते जो है, परिवार है, उसमें बहुत ही अस्थिरता है, क्रोध है, घृणा है, तो उस समय भक्ति करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक स्वाभाविक तरह से ये इच्छा होती है कि भक्त की, कि वो भक्त चाहते हैं कि सबके प्रति वो सबका कल्याण करे, और सबका कल्याण अगर क-, करे तो जो उस भक्त से संबंधित है, if a devotee desires welfare of everyone, सबका कल्याण चाहते हैं, and certainly the devotee desires welfare of, भक्त कल्याण चाहते हैं कि of those close to the devotee, जो उनके संबंधी है, परिवार वाले है, मित्र है, उनका कल्याण तो जरूर भक्त चाहते ही है। तो ये कैसे है, एक तरह से ये एक स्वभाव है, ये, ये और न केवल एक स्वभाव, एक स्वाभाविक है, पर एक तरह से ये एक परीक्षण भी है, you know. एक अमेरिकन कॉमेडियन है, वो कहते हैं कि I love humanity, it is only human beings I can't love. कि भाई मानवता से मैं प्रेम करता हूं, पर जो मानवों से मेरा जमता नहीं है। अभी क्या है कि मानवता से प्रेम करना मुश्किल नहीं है, क्योंकि मानवता क्या है, एक पूरा एक विशाल मात्रा में जनसंख्या में सारी मानवता से प्रेम कर सकता हूं, कह सकता है। पर जब किसी व्यक्ति से हमें कुछ संबंध जोड़ना है, उनके प्रति कुछ करना है, उनकी बात सुननी है, तो तभी हमें कुछ त्याग करना पड़ता है। जो हमें मन का चाह है कभी-कभी उनके लिए त्यागना पड़ता है, और वो आसान नहीं है। तो इसलिए क्या है, जो हमारा, हम कह सकते हैं कि भक्त जो होता है सबका कल्याण चाहता है, पर सबका कल्याण चाहना ये एक चीज है, और किसी एक व्यक्ति के कल्याण के लिए कार्य करना वह उससे बड़ी चीज है, वह उससे महत्वपूर्ण चीज है। और वो जो चीज है वो हम जब प्रयास करते हैं तो फिर वो कैसे करेंगे हम? वास्तव में हम जब चाहते हैं ये इस तरह से, तो उसमें ये महत्वपूर्ण है कि हम यहाँ पे प्रहलाद, ये प्रहलाद की जो इच्छा है, स्वाभाविक इच्छा है कि मेरे पिताजी का भी उद्धार हो जाए, तो भगवान कहते हैं कि ये जरूर अपने आप ही हो जाएगा, तुम्हें पूछने की जरूरत नहीं है, क्योंकि न केवल एक पीढ़ी बस 21 पीढ़ी। तो यह जो है, जो आश्वासन है, कि किस तरह से ये आश्वासन है कि भक्त, भगवान का भाव होता है कि तुम अगर मेरी भक्ति करोगे, you don't have to worry about anything else. So भक्ति में कैसे होता है कि अगर भक्त भगवान की सेवा करते हैं तो भगवान कहते हैं कि you take care of being devoted to me and I will take care of everything that you care for. Everything you care for. यह एक प्रेम का आदान प्रदान है। और यहाँ पे नरसिंहदेव जो इस तरह से व्यक्त कर रहे हैं, उनका उद्देश्य यहाँ पे यह है, यह कहना है कि हे प्रहलाद, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है।
और फिर यहाँ पे बताया गया है कि 21 पीढ़ियां। अभी 21 पीढ़ियों का क्या मतलब है कि अभी हम जानते हैं कि हर एक व्यक्ति की स्वेच्छा होती है, हर एक व्यक्ति की, हर एक व्यक्ति को स्वतंत्रता होते हैं। तो क्या भगवान किसी का उद्धार उनके इच्छा के विपरीत कर सकते हैं? तो भगवान तो वास्तव में कुछ भी कर सकते हैं, पर जो भगवान होते हैं किसी की स्वेच्छा के परे नहीं जाते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि भगवान इस तरह से the Lord gives so many opportunities for devotion and liberation, for devotion and liberation, पूता शुद्धिकरण और जो मुक्ति जो है उसके लिए भगवान इतने उदाहरण, उतने मौके दे देते हैं कि for those dear to a devotee that they eventually take it up. तो मतलब क्या है कि ऐसे नहीं कि जबरदस्ती उनके इच्छा के बिना उनका उद्धार हो जाएगा, पर भगवान इतने मौके देंगे कि जरूर वो हो ही जाएगा। ये क्या है, हर व्यक्ति के जीवन में आध्यात्म की ओर प्रगति करने का कभी-कभी मौका आता है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको आध्यात्म के बारे में न केवल रुचि होती है, न होती, रुचि ही नहीं होती है, पर ज्ञान भी नहीं होता है। तो ब्रह्मांड भ्रमिते कौन भाग्यवान जीव, तो ब्रह्मांड में बहुत से भ्रमण कर रहे जीव, उनमें से कोई भाग्यवान जीव होते गुरु Krishna प्रसादे पाए भक्ति लता बीज। तो गुरु और Krishna के प्रसाद से उनको भक्ति लता का बीज मिलता है। तो ये बीज किस तरह से मिलता है वास्तव में? यह, यही भगवान की बड़ी कृपा है। तो अगर ऐसे बहुत से, बहुत बार भक्ति का मौका मिल जाता है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, तो कभी ना कभी तो वो मौका जरूर वो स्वीकार कर लेंगे। तो भगवान कहते हैं कि जो भक्तों के प्रति, जो भक्तों के करीब है, तो उसमें उनको मैं इतने मौके दे दूंगा कि वो जरूर उसे स्वीकार कर लेंगे। तो अभी ये 21 जो है, शास्त्रों में जब गणना होती है तो क्या इसका मतलब है कि 21 पीढ़ियों को ही है? तो 21 ये है, it is more indicative than descriptive. तो 21 जो है ये इंडिकेटिव है कि मोर देन डिस्क्रिप्टिव, मतलब ये ऐसे नहीं है कि अच्छा 21 पीढ़ी तक ही है और 21 के पीछे और कुछ भी नहीं है। पर ये कहने का है प्रहलाद, एक भगवान के हृदय का ये वर्णन है, हे प्रहलाद तुम अपने एक पीढ़ी की चिंता कर रहे हो, तुम अपने पिता की चिंता कर रहे हो, पर मैं तो तुम्हारे 21 पीढ़ियों के प्रति ये उद्धार कर दूंगा। तो 21 is not a cut off point. ये जो नम-, शास्त्रों में कई बार संख्या होती है, वो संख्या से द्वारा भगवान अपना भावना व्यक्त कर रहे हैं। अभी हम कहते हैं कि भगवान के कद-, पास हम एक कदम लेते हैं तो भगवान उनके हमारे पास 100 कदम लेते हैं। तो क्या हम उसका मतलब 100 ही लेते हैं, 101 नहीं लेते, 99 नहीं लेते, बराबर गिन के 100 लेते हैं? नहीं, वैसे भाव नहीं है। वो भाव क्या है कि भगवान कहते हैं कि तुम इतना चाह रहे हो, मैं तुम्हें इतना दे दूंगा।
तो यह भगवान अपना हृदय व्यक्त कर रहे हैं कि साधारणतः कैसे होता है कि अगर स्नेह होता है तो जिस व्यक्ति से हमें प्रेम है, जिस व्यक्ति से स्नेह है, उनका आदर करना, उनके प्रति अच्छी तरह से बर्ताव करना स्वाभाविक होता है। पर वो जिनसे प्रेम करते हैं उनके प्रति हम कैसे बर्ताव रखते हैं वह भी बड़ा मायने रखता है। अभी किसी पुरुष और स्त्री का विवाह हो जाता है, लड़के लड़के का विवाह हो जाता है, तो अगर उन दोनों में स्नेह है वो तो स्वाभाविक है, पर वो उनका संबंध अगर बरकरार अच्छे से रहना है तो वो एक दूसरे जिनसे प्रेम करते हैं, तो अभी जो लड़की है, जो स्त्री है, वो अपने पति के माता पिता से, उनके रिश्तेदारों से कैसे बातचीत करती है, किस तरह से बर्ताव करती है। वैसे ही लड़का जो है वो अपनी जो पुरुष है वो अपनी पत्नी के रिश्तेदारों से किस तरह से बात करता है, उससे भी वो संबंध कितना प्रेम है वो हम दिखता है। तो भगवान कह रहे हैं कि this relationship is not exclusive, it is inclusive. Exclusive मतलब भगवान नहीं कहते कि मैं भक्त से प्रेम कर रहा हूं और, और किसी की परवाह नहीं करता हूं मैं, ऐसे नहीं है। वो कहते हैं कि ये संबंध है ये इंक्लूसिव है, मैं तुमसे प्रेम करता हूं और तुम्हारे संबंध में जो भी है उन सबसे भी मैं प्रेम करता हूं, भगवान कह रहे हैं। तो रिलेशनशिप जो है एक्सक्लूसिव नहीं है, इंक्लूसिव। तो यह हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये पहला श्लोक है। तो भक्त के मन में जो भी चिंता है, जो उनके भक्त के मन पे बोझा है, भगवान कह रहे हैं तुम्हें ऐसे बोझा रखने की कोई बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैं त्रिसप्त त्रिसप्त भी पिता पूता, मैं उनका उद्धार कर लूंगा। यह भगवान का पहले, पहले श्लोक में उनका भाव है। एनी कमेंट और क्वेश्चन ऑन दिस? ओके, तो हम अगले श्लोक पे जाते हैं। अभी किसी का कमेंट होगा तो जरूर बोल सकते हैं, या सवाल होगा तो।
We'll take in the end.
Okay sure, perfect. तो अभी पहले श्लोक में भगवान कहते हैं जो Prahlāda ने अभी क्या-क्या पूछा है उसके बारे में मैं पीछे उल्लेख करूंगा। तो Prahlāda पहले कहते हैं कि मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो अगर कुछ चाहिए तो मेरे हृदय में कुछ मांगने की इच्छा हो वो चली जाए, कुछ भी मैं स्वार्थ से नहीं मांगना चाहता हूं। पर, पर भगवान वो कहते हैं फिर भी मेरे पिता का आप उद्धार कीजिए, तो वो कहते हैं जरूर मैं करूंगा। अभी उन्नीसवां श्लोक है, यत्र यत्र च मद्भक्तः प्रशान्तः समदर्शिनः साधवः समुदाचारास् ते पूयन्ते अपि कीकटः। तो यत्र यत्र मद्भक्तः, वो कहते हैं कि जहां जहां पर मेरे भक्त होते हैं, प्रशान्तः समदर्शनः, कि वो बड़े प्रशांत है, बड़े शांत रहते हैं, समदर्शन होते हैं। साधवः, ऐसे साधु जो भक्त होते हैं, हमें साधव मतलब जिनका बर्ताव बहुत अच्छा होता है। समुदाचारास, और जो उदार होते हैं हमेशा अपने आचार में उदार होते हैं। समुदाचारास की जिस तरह से जो, जो उदार चित्त के होते हैं वो ते पूयन्ते अपि कीकटः, वो न केवल अपने रिश्तेदारों का उद्धार करते हैं कि कीकटः, जो जहां भी जाते हैं किस प्रकार का भी वहां पे परिस्थिति होती है उन सब का वो उद्धार करते हैं। ते पूयन्ते अपि कीकटः। तो अभी यहाँ पे क्या कर रहे हैं भगवान, ये एक तरह से प्रहलाद का गुणगान कर रहे हैं, प्रहलाद को आश्वासन दे रहे हैं। पर जब भगवान कुछ करते हैं तो वो, वो साधारणतः सिर्फ उस व्यक्ति से आदान प्रदान नहीं कर रहे। भगवान जब कार्य करते हैं उस व्यक्ति से आदान प्रदान कर रहे हैं, उस भक्त से आदान प्रदान कर रहे हैं, तो उसके साथ साथ सारे विश्व को भी एक उदाहरण दे रहे हैं, सारे विश्व को भी उपदेश दे रहे हैं। तो इस तरह से जो है कि भगवान यहाँ पे क्या प्रहलाद को वो एक तरह से वो प्रहलाद का ही वर्णन कर रहे हैं कि किस तरह से प्रहलाद जो है बड़े प्रशांत थे, कभी वो नरसिंह हिरण्यकशिपु उनका वध करने का प्रयास किया, फिर भी वो बड़े शांत रहे, कभी उन्होंने हिरण्यकशिपु को अपना दुश्मन नहीं माना, समदर्शी नहा, और हमेशा वो आदर पूर्वक हिरण्यकशिपु से बात कर रहे थे, साधवा समुदाचारास। और जिस व्यक्ति ने उनको मारने का प्रयास किया, अभी उसी व्यक्ति का वो उद्धार चाह रहे हैं, उसी व्यक्ति का वो कल्याण चाह रहे हैं। तो ये जो है, ये कहते हैं कि ऐसे भक्त ही सबका उद्धार कर रहे हैं। तो यहाँ पे भगवान एक बहुत ही आश्चर्यजनक चीज बता रहे हैं। तो क्या बता रहे हैं कि मैं उद्धार नहीं कर रहा हूं, मेरे भक्त वास्तव में उद्धार कर रहे हैं। मेरे भक्ति ऐसे होते हैं कि उनकी, उनकी जो, उनकी जो शुद्ध करने की जो क्षमता होती है वह इतनी चमत्कारिक है। तो यहाँ पे भगवान इस तरह से एक भक्त के शुद्ध करने की क्षमता के बारे में वर्णन कर रहे हैं कि भक्त का उनकी जो शुद्ध करने की प्यूरिफिकेटरी पोटेंसी क्या होती है कि they can purify anyone who comes in contact with them. जो भी उनके सानिध्य में आता है उन सब का वो उद्धार कर सकते हैं, ऐसी उनकी महान क्षमता होती है। और एक तरह से वो क्या कह रहे हैं कि भगवान यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि दुनिया को दिखा रहे हैं कि जब मैं प्रकट होऊंगा तो आप सब मेरा आदर तो करोगे ही, पर मेरा आदर ही करना पर्याप्त नहीं है, मेरे भक्तों का आप आदर कीजिए। और एक तरह से भगवान अपने भक्तों की महिमा बता रहे हैं कि, कि मैं एक तरह से कैसे होता है कि the Lord appears and disappears.
कि भगवान कभी आते हैं कभी चले जाते हैं। Devotees will always be there. मतलब एक भक्त नहीं रहेंगे, पर इस भौतिक जगत में भगवान किसी न किसी भक्तों को भेजते ही रहते हैं, भगवान रहे, भक्त रहते ही है। एक तरह से हमें शुद्ध होना है तो हम मंदिर में जा सकते हैं, हम भगवान का दर्शन कर सकते हैं, भगवान की ग्रंथ पढ़ सकते हैं, तो वो सब महत्वपूर्ण है। पर वास्तव में जो हमारा शुद्धिकरण होता है वो सर्वाधिक जो होता है वह भगवान के भक्तों के संग में होता है। तो वो कह रहे हैं कि अगर आप भक्तों को समझेंगे, भक्तों की महिमा को समझेंगे, तो वो की कट, किसी को भी वो उद्धार कर सकते हैं, किसी का भी वो कल्याण कर सकते हैं। और एक, एक तरह से जो है, अभी मैं बोल रहा था कि भगवान अपना हृदय प्रकट कर रहे हैं। यहाँ पे एक चीज बता रहे हैं कि जो मेरे भक्तों के प्रति प्रिय, भक्तों को प्रिय है, मैं उनका उद्धार उनके पूछे बिना ही कई पीढ़ियों का कर दूंगा। और अभी वो बता रहे हैं कि वास्तव में मैं ये उद्धार नहीं कर रहा हूं, ये भक्त ही इतने शुद्ध है कि वो किसी का भी उद्धार कर सकते हैं। तो ये यही भाव वास्तव में जो भगवान विष्णु है वो चतुष्कुमारों से जब बात कर रहे होते हैं, चतुष्कुमारों के बारे में बात कर रहे होते ये अपने द्वारपालों से, तो वहां पे कहते हैं कि जो वो कहते हैं जो कि जो ब्राह्मण भक्त होते हैं वास्तव में सा, सा, मैं उनके कारण उनके सानिध्य में रहकर मैं शुद्ध होता हूं। तो वहां पे वो कहते हैं कि the whole world comes to me for purification, seeks purification by coming to me, but I seek purification by being with the Brahman devotees. यहाँ पे ब्राह्मण मतलब जन्म की बात नहीं है, पर ये जो ये गुण की बात है। जो महान भक्त होते हैं, जो ब्रह्म के स्तर पर अपना जीवन जी रहे हैं, उनके सानिध्य से मैं शुद्ध होता हूं। तो यहाँ पे एक तरह से एक और दृष्टि से भगवान अपना हृदय व्यक्त कर रहे हैं। अभी नरसिंहदेव ने ऐसा कार्य किया है जो कोई नहीं कर पाया है। नरसिंहदेव ने उस हिरण्यकशिपु के आतंक का अंत किया है जो सारे विश्व भर में, सारे ब्रह्मांड में वह उसका सामना तो बात कर, सामना करने के बाद दूरी रख दीजिए, वो अगर वो सिर्फ अपने क्रोध में थोड़े आंखें ऊपर कर लेता था तो तो सब देवतागण डर जाते थे। ऐसे महान व्यक्ति का, ऐसे महाशक्तिशाली असुर का वध हिरण्यकशिपु ने किया है, पर उसके बाद में भी उनकी भावना क्या है कि वो कह रहे हैं कि सॉरी, वो कह रहे हैं कि जो उनकी जो नम्रता है, साधारणतः हम देखते हैं कि कोई व्यक्ति कोई चैंपियनशिप जीतता है तो कहता है कि I did it, मैंने कर दिया, मैं इतना बड़ा चैंपियन बन गया हूं, मैं दुनिया को दिखाना चाहता था क्या कर सकता हूं, और मैंने करके दिखा दिया है अभी। But in his moment of victory, भगवान ने सबसे ऐसे जीत दी है, in his moment of supreme victory he is speaking the glories of his devotees. और ये तरह से एक तरह से कोई भी थोड़ा चरित्रवान व्यक्ति होता है, कोई कोई से भारत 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 मान लीजिए क्रिकेट में वर्ल्ड कप जीत जाता है, तो अगर कैप्टन को स्पीच देने को बोलते हैं तो कैप्टन बोलेगा कि ये हमारी इच्छा थी, हमने बहुत हमारा सपना था, हमने बड़ा प्रयास किया, फिर कहेगा मैं कोच के प्रति कृतज्ञ हूँ, इसके प्रति कृतज्ञ हूँ, उसके प्रति कृतज्ञ हूँ, वो कहेगा ये इस तरह से। वो एक एक तरह से जो कैरेक्टर होता है उसका लक्षण है कि दूसरों को श्रेय दे, पर न केवल श्रेय दे रहे हैं, यहाँ पे भगवान कह रहे हैं कि उनके कारण मुझे शुद्धि आती है। सो, ये जो नम्रता है यह बड़ी ही विलक्षण है, और भगवान चाहते हैं कि हम सब आध्यात्मिक प्रगति करें। और आध्यात्मिक प्रगति का मतलब क्या है? आध्यात्मिक प्रगति का मतलब हम जानते हैं कि कई स्तर होते हैं, कनिष्ठ स्तर होता है और फिर मध्यम स्तर होता है। तो कनिष्ठ स्तर मतलब क्या है कि हम भगवान के अस्तित्व, भगवान के प्रेजेंस, उनके व्यक्त, उनके एक तो एग्जिस्टेंस मतलब उनका उनका अस्तित्व, और प्रेजेंस मतलब उनका सानिध्य या उनकी उनका जो एक किसी जगह पे होना। तो कनिष्ठ स्तर पे क्या होता है, they perceive God's presence in a temple. मंदिर में आते हैं तो बड़े हाथ जोड़ते हैं। कई बार ऐसे लोग होते हैं कि वो सुबह मंदिर में, सुबह उनके घर में कोई मंदिर का घर है तो उसमें बड़े शांति से, बड़े शांति से, नम्रता से, भक्ति भाव से जाएंगे, बहुत से भगवान को प्रार्थनाएं करेंगे। जैसे बाहर आ जाएंगे लोगों पे चिल्लाने लग जाएंगे, ऐसे बोलेंगे, वैसे बोलेंगे, वैसे बोलेंगे। तो अगर ऐसा भाव है तो क्या है, वो भगवान का कुछ एहसास है, पर भगवान का एहसास केवल वो मंदिर तक सीमित है। पर जो व्यक्ति वास्तव में आध्यात्मिक प्रगति कर रहा है उसका लक्षण क्या है, वो वो भगवान का अस्तित्व उनके भक्तों में देखने लगता है कि वो देखता है कि मैं अगर भगवान से संबंध जोड़ना चाहता हूं तो कैसे जोड़ पाऊंगा? अगर मैं भक्तों के से अच्छा संबंध रख पाऊंगा तो रखूंगा तो तभी ही ये सम, मैं भगवान का भगवान के संबंध में प्रगति कर रहा हूं। और फिर उसके जो उत्तम स्तर क्या है? उत्तम स्तर मतलब वो हम भगवान का अस्तित्व हर जगह पे देख पाते हैं, इन एवरीवन। मतलब न केवल मैं भक्तों का आदर करूं, भक्तों के साथ अच्छी तरह से बात करूं, पर सबसे अच्छे से बात करनी है, भले ही कोई अभक्त भी क्यों ना हो, पर हमें देखना है कि भगवान उनके हृदय में भी है। जो अभक्त है उनके जीवन में भी भगवान कार्य कर रहे हैं। और जो Prahlāda जो है वो इस स्तर पे थे, उत्तम स्तर पे थे। वो कैसे हम जानते हैं? क्योंकि वे हिरण्यकशिपु का भी कल्याण चाह रहे थे और हिरण्यकशिपु चल कल्याण चाह रहे थे, इसलिए वो क्या कह रहे थे कि हिरण्यकशिपु एक तरह से सदुपदेश, नम्रता से सदुपदेश देने का प्रयास कर रहे थे। और वो Prahlāda का हिरण्यकशिपु के प्रति प्रेम था, आ, उनका आदरपूर्ण प्रेम था, इसीलिए वो हिरण्यकशिपु के दबाव में आकर उन्होंने भगवान की भक्ति नहीं छोड़ी, क्योंकि वो जानते थे कि मैं ही हिरण्यकशिपु का एक ही संबंध हूं भगवान से। हिरण्यकशिपु असुर है, असुरों के बीच में है, अगर वो कभी भगवान के पास आने वाला है तो मुझसे ही आएगा वो। इसीलिए उन्होंने कभी हिरण्यकशिपु के खातिर अपना संबंध भगवान से छोड़ नहीं दिया उन्होंने, क्योंकि वो हिरण्यकशिपु से प्रेम करते थे। तो एक तरह से भगवान इस श्लोक में बता रहे हैं कि भक्त उद्धार करते हैं, मैं उद्धार नहीं करता हूं, मैं शुद्धिकरण नहीं करता हूं। ऑफ कोर्स सत्य तो यह है कि भग, भक्त नहीं, भगवान ही सब चीजों के स्रोत है, भगवान ही परम उद्धार करते हैं। पर यह भक्त की, यह भगवान की नम्रता है कि भगवान हमें एहसास दिला रहे हैं कि अगर तुम्हें शुद्धि चाह, शुद्धिकरण चाहते हो तुम, तो क्या करना चाहिए? तुम्हें मेरे भक्तों का आदर करना चाहिए। पुराणों में प्रसिद्ध श्लोक आता है, भगवान कहते हैं कि नाहं वसामि वैकुंठे योगिनां हृदयेषु वा यत्र गायन्ति मद्भक्ताः तत्र तिष्ठामि नारद। तो कभी-कभी हम ऐसे एक किसी एक चीज को जोर देने के लिए इंग्लिश में रेटोरिकल असर्शन कहते हैं। रेटोरिकल मतलब एक तरह से बोलते हैं कि वो उसमें जो सत्य है वो जोर देने के लिए हम कुछ तुलना करते हैं। तो भगवान कहते हैं कि मैं वैकुंठ में नहीं हूं, I am Vaikuntha no, भगवान कहते हैं I am in the yogis hearts, जो योगियों के हृदय में हूं। भगवान कहते हैं नो।
Then where am I? कहते हैं कि जहां पर my my devotees are glorifying me, जहां पे मेरे भक्त मेरा गुणगान कर रहे हैं। तो अब इसका मतलब क्या है? क्या भगवान वैकुंठ में नहीं है? ना हम वसामि वैकुंठे, वो वहां पे भी है, पर यहाँ पे कहने का मतलब ये है, बोले कि मैं यहाँ पे नहीं ऐसे क्यों बोल रहे? क्योंकि यहाँ पे we can't perceive his presence there. ठीक है, भगवान वैकुंठ में है, पर हम हम तो वैकुंठ में नहीं है, हमारी चेतना वैकुंठ में नहीं है, तो हम कैसे भगवान वहां पे होगे भी तो हम कैसे उसको महसूस कर सके, उससे हमारा क्या कल्याण होने वाला है? अगर हम कहते हैं भगवान कहते योगियों के हृदय में है, ठीक है, योगी हिमालय में है, उनके हृदय में, उससे मुझे मुझे क्या फायदा होने वाला है, मेरा क्या कल्याण होने वाला है उससे? मैं भगवान का महसूस नहीं, ऐसे वहां पे महसूस नहीं कर सकता हूं। पर भक्तों के संग में हम क्या कर सकते हैं? जो भक्त भगवान का गुणगान कर रहे हैं, वी कैन परसीव, वहां पे हम भगवान का अस्तित्व महसूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे भगवान अपने भक्तों का गुणगान करके, Prahlāda का गुणगान करके और भक्तों का गुणगान करके हमें एहसास दिला रहे हैं कि अगर हमें भक्ति में प्रगति करनी है तो हमें भक्तों के संग में भगवान की अनुभूति होती है। भगवान हर जगह पे है, पर हम उनका अनुभूति, हम उनकी अनुभूति भक्तों के संग में कर सकते हैं। इसीलिए भक्तों की महिमा यहाँ पे भगवान दर्शा रहे हैं। तो ये दूसरा श्लोक है। तो भगवान के हृदय में क्या है? ये खुद की महिमा नहीं है, भगवान के हृदय में है कि अपने भक्तों की महिमा है, और वही यहाँ पे वो दर्शा रहे हैं। तो किसी ने बीच में हाथ ऊपर किया था। Krishna Prabhu, should we go toward the end like you mentioned?
Uh, that will be better, Prabhuji.
Okay, sure. तो अभी जो बीसवां श्लोक है यहाँ पे, एक और बार, तो अभी मान लीजिए हम किसी से मिलने जाते हैं और उनसे कुछ बात करते हैं, तो अगर वो किसी एक विषय के बारे में ही बात करते रहते हैं तो क्या होता है, आम, <clears throat> तो हमें लग समझ आता है कि ये व्यक्ति के लिए ये चीज बड़ी महत्वपूर्ण है। तो मान लीजिए मैं अभी नासिक में आता हूँ, शिक्षा आश्रम प्रभु से मैं बात कर रहा हूँ, और जब मैं उनसे बात कर रहा हूँ, वो अधिकांश समय मान लीजिए वे अगर राधानाथ महाराज के बात बारे में बात कर रहे हैं, उनके गुरु महाराज के बारे में, या किसी और भक्त के बारे में बात कर रहे हैं, कृष्णधन प्रभु के बारे में बात कर रहे हैं, या किसी और भक्त के बारे में बात कर रहे हैं, तो तो मुझे समझ में आया कि वास्तव में इस विषय के बारे में इतना बात कर रहे हैं, मतलब ये उनके लिए महत्वपूर्ण है। तो उसी तरह से भगवान जिस विषय के बारे में बात करते हैं वह हम समझ सकते हैं कि भगवान के हृदय में बड़ा महत्वपूर्ण है, ये उनके लिए महत्वपूर्ण है। तो एक और बार यहाँ पे भगवान क्या कह रहे हैं कि मेरे भक्त जो है उनका गुणगान कर रहे हैं वो। सर्वात्मना न हिंसन्ति भूतग्रामेषु किंचन उच्चावचेषु दैत्येन्द्र मद्भाव विगत स्पृहा। सर्वात्मना न हिंसति, हिंसन्ति, कि जो भक्त है किसी की हिंसा, किसी के प्रति हिंसा नहीं करते, किसी के प्रति द्वेष नहीं करते हैं। भूत ग्रामेषु किंचन, और यहाँ पे बता रहे हैं भूत ग्रामेषु, न केवल किसी मानव के प्रति पर किसी भी जीव के प्रति वो हिंसा नहीं करते हैं। उच्चावचेषु दैत्येंद्र, उच्च अवच, उच्च मतलब कोई उच्च योनि में हो कोई नीचे योनि में हो, किसी के प्रति वो, वो उनका, उनका बुरा नहीं चाहते हैं वो। दैत्येंद्र, अभी प्रहलाद जो महान भक्त है पर भी उनका जन्म जो है दैत्य कुल में हुआ है, तो उनको बोलते दैत्येंद्र कह रहे हैं कि हे दैत्यों के राजा, दैत्यों के इंद्र प्रहलाद, मद्भाव विगत स्पृहा, क्योंकि मद्भाव उनके मन में मेरे प्रति भावना जागृत हो गई है, मेरी भक्ति है उनके हृदय में, तो विगत स्पृहा, स्पृहा मतलब जो इच्छाएं, जो वासनाएं भौतिक सम-, संपर्क से जागृत हो जाती है, वह उससे मेरे भक्त मुक्त रहते हैं। तो एक और बार यहाँ पे भगवान क्या कर रहे हैं, भक्तों का ही गुणगान कर रहे हैं। एक तरह से वो प्रहलाद, अगर हम एक तरह से सोच रहे हैं कि ये भक्त, अगर हम सुनते हैं कोई किसी का किसी, कोई गुणगान कर रहा है, तो कभी क्या होता है, कोई व्यक्ति भले ही नाम न ले पर फिर भी समझ में आता है सबको कि वो हम्म, किसके बारे में वो बात कर रहे हैं, कि वो किसके बारे में बात कर रहे हैं। तो किसी की निंदा कर रहे हैं तो समझ में आता है कि अच्छा अच्छा ये इसके बारे में बात कर रहे हैं, और किसी का प्रशंस-, किसी का प्रशंसा भी कर रहे हैं तो हमें समझ में आता है। तो एक तरह से वो प्रहलाद को उपदेश दे रहे कि मेरे भक्त जो है वो सबके प्रति किसी भी हिंसा का, किसी के द्वेष का भाव नहीं रख सकते हैं। और एक तरह से प्रहलाद को बता रहे हैं, पर एक तरह से प्रहलाद को बताते समय वो सारे दुनिया को बता रहे हैं, देखिए जो मैं बता रहा हूं मेरे भक्त के लक्षण वो प्रहलाद में है, क्योंकि प्रहलाद का कभी भी किसी के प्रति भी उनका जो द्वेष भाव नहीं था। और ये जो है ये वास्तव में कैसे संबंध, कैसे संभव है? ये हम कहते हैं कई बार कि हमेशा हमें, हमेशा हमें जो है किसी के प्रति द्वेष भाव नहीं रखना है, पर ये कैसे होता है? तो अभी इसमें दो चीजें हमें समझनी है कि ये जो है <clears throat> नॉन एनवियस टुवर्ड एवरीवन, किसी के प्रति भी ईर्ष्या नहीं रखनी है। इसका मतलब ये कैसे संभव है? कभी-कभी हम, हम भौतिक जीवन में तो ऐसा होता है, मान लीजिए कोई व्यक्ति ऐसा है जो हमारा विनाश चाह रहा है, वो कोई परिवार में हमारे कोई शायद किसी का हमारे प्रति घृणा होती है। कभी-कभी ऐसे होता है कि दो परिवारों में पीढ़ियों से कोई झगड़ा चले आ रहा है, कभी-कभी झगड़ा हिंसा भी हो जाती है, कभी-कभी जो राष्ट्रों के बीच में युद्ध होता है, कभी-कभी जो हमारा प्रोफेशन होता है, हमारे धंधे में कोई हमारा विनाश चाहता है, तो किसी के प्रति भी हिंसा न रखना, इसका मतलब ये, ये क्या ये प्रैक्टिकल है? किसी के प्रति ईर्ष्या न रखना, किसी के प्रति हिंसा का भाव न रखना। तो इसमें दो चीजें हैं। इसमें यह है कि भक्त जो होता है कि the intention is never to hurt anyone, but action is to protect those for whom we are responsible. तो इसका मतलब क्या है कि ये दो चीजें हैं। अभी मान लीजिए कोई पुलिस में है, तो अभी पुलिस का ऐसे उद्देश्य नहीं है किसी को गोली मार के उड़ा दे, पर पुलिस का यह भी उद्देश्य होता है कि अगर कोई किसी को गोली मार के उड़ा रहा है, किसी का वध, किसी साधारण नागरिक का पर हिंसा कर रहा है, किसी का वध कर रहा है, तो पुलिस उसको गोली मारेगी। तो ये पुलिस जब ऐसे जो कर्तव्य करते हैं, कर्तव्य करते हुए किसी को मारते हैं, तो वह जो है वह अपनी कर्तव्य निष्ठता है। तो अभी भगवान ही ये दोनों विरोधाभास बताते हैं। गीता में ग्यारहवें अध्याय के तैंतीसवें श्लोक में भगवान बताते हैं कि अर्जुन उठो, तुम्हारे जो शत्रु है उनका तुम वध करो और तुम ये राज्य को प्राप्त करो। तस्मात् तुम उत्तिष्ठ यशो लभस्व जित्वा शत्रुन भुंक्ष्व राज्यम समृद्धम, कि तुम अपने शत्रुओं का वध करो, ये बता रहे हैं। पर उसके साथ साथ भगवान क्या बताते हैं, उसी अध्याय के पचपनवें श्लोक में भगवान बताते हैं कि मत मत कर्म कृन मत परमो मत भक्तः संग वर्जितः निर्वैरः सर्वभूतेषु यः समामेति पांडव। तो यहाँ पे तो तैंतीसवें श्लोक में बोल रहे हैं कि अपने शत्रुओं को हराओ, डिफीट योर एनिमीज। और यहाँ पे have no enmity toward anyone, किसी के प्रति शत्रुत्व न रखो। अब ये कैसे संभव है कि किसी के प्रति शत्रुत्व तो मत रखो पर अपने शत्रुओं को हराओ? तो इसका मतलब क्या है कि भक्त जो होते हैं अपनी दृष्टि से किसी को अपना शत्रु नहीं मानते हैं, पर कोई अगर उनके कर्तव्य के बीच में आता है तो वो अपने कर्तव्य जरूर कर्तव्यनिष्ठ रहते हैं। वो तो कर्तव्यनिष्ठ रहते समय जो भी उनकी भूमिका है उसके अनुसार वो कार्य करते हैं। अभी प्रहलाद तो छोटे बालक थे, तो, तो प्रहलाद अभी जब हिरण्यकशिपु उनके भक्ति में व्यत्यय ला रहे थे तो क्या किया, प्रहलाद ने कुछ नहीं किया, पर वो अपनी भक्ति में एकाग्र रहे। और प्रहलाद जो है वो स्मरण, स्मरण के द्वारा भक्ति में हम कैसे एकाग्र रह सकते हैं उसका एक ज्वलंत उदाहरण है। अभी इसके विपरीत अगर हम देखेंगे, भागवतम के चौथे स्कंद में वर्णन आता है कि एक बड़े क्रूर राजा होते हैं। तो मैं यहाँ पे उदाहरण किस चीज के बारे में बता रहा हूँ कि Dutifulness and non enviousness, कि दोनों साथ में कैसे जा सकते हैं, कि किसी के प्रति ईर्ष्या मत करो, किसी के प्रति आप उसे शत्रु मत मानो, पर कर्तव्य भी करना है। तो कर्तव्य तो भक्त एक personally a devotee doesn't consider anyone enemy. Devotee doesn't consider anyone an enemy. किसी के प्रति भक्त का शत्रु तो नहीं होता है, पर प्रैक्टिकली और प्रोफेशनली व्यवहारिक स्तर से जब हम कार्य कर रहे हैं तो भक्त देखता है कि मेरे कर्तव्य के लिए मुझे क्या करना जरूरी है। तो प्रहलाद जो देखे तो प्रहलाद हिरण्यकशिपु का विरोध कर रहे थे, तो प्रहलाद ने हिरण्यकशिपु के प्रति आक्रमण नहीं किया, यद्यपि उन्होंने हिरण्यकशिपु ने उनके प्रति आक्रमण किया, पर Prahlad remained firm toward Hiranyakashipu. Hiranyakashipu थे बड़े बड़े ही गंभीरता से वे स्थिर रहे। पर इसके विरुद्ध हम देखते हैं जो ब्राह्मण थे, जो ब्राह्मणस पनिश्ड वेण, जो वेण नाम का एक राजा था, वह क्या कर रहा था, वह राज्य में अत्याचार कर रहा था, भगवान की भक्ति में व्यत्यय डाल रहा था। वो कह रहा था कि भगवान की भक्ति करने की क्या जरूरत है, मैं ही भगवान का रूप हूँ, मैं ही नरदेव हूँ, तुम्हें मुझे ही मेरी ही पूजा करनी चाहिए। जब वो ऐसे कहने लग गया तो भगवान ने क्या किया, तो ब्राह्मण ने क्या किया, ओम एक अपने हुंकार मुंह से निकाल के उसका, उसका अंत कर दिया। तो ये क्यों किया उन्होंने? क्योंकि उनका वेन के प्रति कोई शत्रु तो नहीं था, पर जब वेन धर्म के बीच में आ रहा था तो उन्होंने कार्य किया। तो साधारणतया हमारे जीवन में हमें जो हमारा कर्तव्य करते रहना है, कर्तव्य के बीच में कोई आता है तो हमें उनके उचित पद्धति से कार्य करना है, पर कभी भी हमारे हृदय में किसी के प्रति घृणा जो होती है वह भगवान के प्रति सेवा भाव से ज्यादा बढ़ जाती है, तो फिर हमें समझना चाहिए कि मैं गलत मार्ग पर जा रहा हूँ। कभी-कभी व्यावहारिक रूप पे हमें किसी से, किसी से कभी कुछ या ऐसे बोल रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, मैं ये सेवा कर रहा हूँ, ये इसमें बीच में आ रहे हैं, तो व्यवहारिक स्तर पे हमें कुछ करना पड़ता है। पर हमें समझना चाहिए कि ये जो है एक क्षणिक है, ये कभी आएगा कभी जाएगा, इसको ज्यादा जोर नहीं देना चाहिए। हमें देखना चाहिए कि मेरा भगवान से संबंध महत्वपूर्ण है और इस व्यक्ति का भी भगवान से संबंध है। तो प्रभुपाद जी जब प्रचार करते थे, प्रचार कर रहे थे, वो पाश्चात्य देशों में प्रचार करके वापस भारत में आए, तो क्या हुआ, उन्होंने भक्ति सिद्धांत ठाकुर का, भक्ति ठाकुर का जो स्वप्न था कि पाश्चात्य लोग के भक्त बन-, पाश्चात्य देशों के लोग भक्त बन जाए, वो उन्होंने पूरा किया। तो उसे पूरा किया तो वो लोग वो बहुत प्रसन्न हो गए। वो तो वास्तव में एक तरह से उनके गुरुदेव, उनके गुरुवर बहुत प्रसन्न हो गए होंगे। पर कभी-कभी कुछ और भक्त थे, कुछ और उनके प्रभुपाद जी के इक्वल्स जो थे, वो सोचते थे कि ये तो कौन, ये कौन है, बाकी तो सन्यासी भी नहीं थे, गृहस्थ थे पहले, ये इतने बड़े प्रचारक बन गए हैं। तो कभी-कभी उन्होंने प्रभुपाद जी के प्रति थोड़ी उनका निंदा की। और क्या था कि उनकी इच्छा थी कि हमारे भी हमारे भी कोई परदेशी भक्त हो जाएगा तो हमारी भी प्रतिष्ठा बढ़ जाएगी। तो उन्हें प्रभुपाद जी के शिष्यों को अपनी ओर खींचने का प्रयास किया, प्रभुपाद जी की निंदा करके, खुद का गुणगान करके। तो तभी प्रभुपाद जी ने अपने भक्तों के संरक्षण के लिए काफी कुछ, काफी स्पष्टता से उन्होंने कहा कि कुछ कुछ लोग जो होते हैं वो ईर्ष्यालु हो जाते हैं, कुछ वो बहुत ही नैरो माइंडेड हो जाते हैं, वो कुछ उनकी जो दृष्टि बहुत ही संकुचित हो जाती है। तो आप, आप उनकी बातें मत सुनो, आप मैं जो बताया उसका पालन करो। तो उन्होंने, उन्होंने उन जो, जो आके जो भक्त थे, प्रचारक थे, उनकी थोड़ी निंदा की तभी। पर प्रभुपाद जी कभी ये नहीं भूले कि वास्तव में वो भी, वो भी उनकी दृष्टि से बड़े भक्त हैं। और जब ऐसे उनके, उनके जानने के, जानने वाले एक सन्यासी गुरु, गुरु थे, वो गुजर गए, प्रभुपाद जी उनके जब उनके, उनके प्रति कुछ निंदा की थी पहले, पर जब उनको पूछा कि अभी ये तो गुजर गए हैं, वो कहाँ गए हैं, तो प्रभुपाद जी बोले वे वैकुंठ गए हैं, वे भगवत धाम गए हैं, क्योंकि उन्होंने जीवन भर उन्होंने भगवान की सेवा है उनकी है, उनके गुरुदेव की सेवा की है। तो प्रभुपाद जी किसी के भी प्रति व्यक्तिगत रूप से वो नकारात्मक भाव नहीं रख सकते थे, नहीं रखते थे। और कभी भले ही उनको व्यवहारिक रूप पे कुछ कार्य करना पड़े, तो क्या है, if anger toward anyone starts overshadowing our remembrance of our devotion to Krishna, मतलब मैं अगर मंदिर में आता हूं और इस भक्त ने मेरे साथ ऐसे किया है, इस व्यक्ति ने मेरे साथ ऐसे किया है, वो विचार अगर हम मन में ज्यादा आ रहा है और भगवान का स्मरण नहीं आ रहा है, तो हमें समझना चाहिए कि हमारे जीवन में कुछ गड़बड़ हो रहा है। Then we are in danger zone. कि मतलब मेरे भक्ति में जो प्रधानता जो है किस चीज को देनी है, वह मैं गड़बड़ कर रहा हूं कुछ यहाँ पे। ठीक है, व्यवहारिक रूप से कभी कुछ हो सकता है, ऐसे नहीं है कि ये भौतिक जगत में हर व्यक्ति हर एक व्यक्ति से हमेशा ही मधुरता से बात करेगा, सब कुछ अच्छा ही रहेगा। हम चाहते हैं, पर भौतिक जगत का ऐसा स्वभाव है कि ऐसे ऐसे नहीं रहेगा। कभी-कभी कुछ, कभी-कभी कुछ गड़बड़ हो सकती है, कभी-कभी झगड़े हो सकते हैं, कभी कुछ गलतफहमियां हो सकती है, कभी-कभी एक दूसरे के बीच में निंदा हो सकती है। पर अगर हम याद रखेंगे कि हम सब, हमारा प्रधान संबंध भगवान से है, और किसी के साथ संबंध में अगर इतनी कटुता आ रही है कि उसके अंदर मुझे भगवान का स्मरण नहीं हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है कि मैं इस संबंध में इतनी मेरी भावनाएं डाल रहा हूं कि भगवान के प्रति ये संबंध मेरा उसमें कमतरता आ रही है, तो ऐसे नहीं होना चाहिए। तो इसलिए we have to disinvest in ourselves कि मुझे इसमें इतनी भावना डालने की जरूरत नहीं है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कोई भी चीज इतनी महत्वपूर्ण नहीं है कि मैं उसके कारण मेरे भगवान की विस्मृति हो जाए, भगवान के भक्ति का ह्रास हो जाए मेरे जीवन में। तो यह जो है Prahlāda ने दर्शाया था कि यद्यपि हिरण्यकशिपु उनका वध करने का प्रयास कर रहे थे, पर प्रहलाद ने कभी हिरण्यकशिपु के प्रति घृणा उनके हृदय में नहीं आने दी, और इतनी तो घृणा नहीं आने दी कि, कि वो हिरण्यकशिपु के प्रति क्रोध कर रहे थे या हिरण्यकशिपु के प्रति भय कर रहे थे, नहीं, वे भगवान का ही स्मरण कर रहे थे और यह उनकी महिमा है। तो बाकी तीन श्लोक है, मैं जल्दी से ले लूंगा, हम्म, और फिर हम कुछ प्रश्नोत्तर हो गए देखते। भवन्ति पुरुषा लोके मद्भक्तास्त्वम् अनुव्रतः भवान् मे खलु भक्तानां सर्वेषां प्रतिरूपधृक्। भवन्ति पुरुषा लोके, वह कहते हैं कि जो इस तरह जो लोग इस भौतिक जगत में होते, पुरुषा लोके मद्भक्तास त्वाम अनुव्रतः, जो तुम्हारे जैसे महान भक्तों के पद कमलों में चलते हैं, अनुव्रतः भवान में खलु भक्तानाम सर्वेषां प्रतिरूप धृक, वो वास्तव में स्वाभाविकता से ही वो महान भक्त बन जाएंगे। और यही एक व्यवहारिक उदाहरण है कि जो लोग आपकी भक्ति, आपके उदाहरण को समझ के आपके उसी उदाहरण को अपने जीवन में अमल करने का प्रयास करेंगे, वो जरूर महान भक्त बन जाएंगे। तो एक तरह से भगवान क्या कर रहे हैं, ये बता रहे हैं कि हे प्रहलाद, जो तुम्हें प्राप्ति हुई है वो सबको भी प्राप्ति हो सकती है। ऐसे नहीं है कि कभी-कभी हमें लगता है कि, कि भगवान तो भगवत धाम में है, भगवान अपने भक्तों से प्रेम करते हैं, क्या भगवान मुझे जानते भी है, क्या भगवान मेरे भगवान को, does God, does Krishna care for us? कभी-कभी हमें ऐसा संदेह हो सकता है कि, कि भगवान तो अपने भक्त के साथ बड़े आनंद है भगवत धाम में, तो अगर मैं, मुझ में तो उतनी भक्ति नहीं है, तो क्या भगवान मेरे, मेरी परवाह भी करते हैं, ऐसे लग सकता है हमको। तो Krishna made us to love us. हमारा अस्तित्व क्यों है, है ही क्यों? हमारा अस्तित्व इसलिए है कि भगवान हमसे प्रेम करना चाहते हैं। और आ-, अगर वो हमसे प्रेम कैसे कर सकते हैं? जब हम उनसे प्रेम कर सकते हैं। कैसे है कि love can be one way, but a loving relationship has to be two way. कि हाँ, एक, एक तरफा प्रेम हो सकता है, पर अगर प्रेम का संबंध चाहिए तो वो एक तरफा नहीं हो सकता है, वो दोनों तरफा होना चाहिए। तो भगवान तो हमसे प्रेम करते हैं, पर भगवान चाहते हैं कि wants us to love him, he longs for us to love him. और उसे बता रहे हैं कि जो महान भक्त है, प्रहलाद का उदाहरण दिया है, वो कहते हैं कि प्रहलाद, भगवान कहते हैं कि प्रहलाद तुम इस भौतिक जगत में आए हो शुद्ध भक्ति का एक उदाहरण प्रस्तावित करने के लिए, to teach us how He sends his great devotees. तो प्रहलाद इस भौतिक जगत में आए, और अगर हम तुलना करेंगे कि प्रहलाद के जीवन में क्या समस्याएं थी, जो समस्या प्रहलाद महाराज के जीवन में थी, शायद ही हम में से किसी के जीवन में उतनी समस्याएं होगी। कोई हमारे, हमें मारने का प्रयास कर रहा है, हमारे घर में ही हमारे मारने, हमें मारने का प्रयास कर, जो हमारा साधारणतः संरक्षक है, जो पिता एक परिवार में संरक्षक होते हैं, वही मारने का प्रयास कर रहे हैं, ऐसा होता नहीं है। पर उस परिस्थिति में वो भक्त कर, भक्ति कर रहे हैं, तो हमारी परिस्थिति में क्या, क्या हमारे लिए मुश्किल है भक्ति करने के लिए? अगर ये स्मरण रख करके जैसे प्रहलाद ने की है उस तरह से अगर हम भक्ति करने का प्रयास कर रहे हैं तो क्या होता है, हम जरूर सब भी भक्ति कर सकते हैं। तो इसलिए what can we learn from Prahlad, हम प्रहलाद से क्या सीख सकते हैं कि हमारा जो मन है, the mind will always find reasons to not practice bhakti. अरे मेरे जीवन में ये समस्या है, आर्थिक ठीक नहीं है, पारिवारिक चीज ठीक नहीं है, मेरा, मेरे, मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, इसलिए मैं भक्ति नहीं, नहीं करूंगा। पर वास्तव में ये रीजंस नहीं है, ये क्या है वास्तव में एक्सक्यूजेस है। तो द इंटेलिजेंस, हमारी बुद्धि का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। Intelligence can be used to find reasons to practice bhakti, to find reasons and ways to practice bhakti. ठीक है, ये परिस्थिति ऐसी है कि इसमें मैं भक्ति नहीं कर सकता हूं, पर कैसे मैं क्या नहीं कर सकता हूं, किस तरह से मैं कर सकता हूं, मैं अभी भी भक्ति कर सकता हूं। अभी ये को-, कोविड के कारण अभी लॉकडाउन हो रहा है, पर पिछले एक डेढ़ साल से दुनिया आगे चल रही है, भक्ति भी हम कर रहे हैं। कैसे? अभी जूम पे कर रहे हैं। तो कोई कह सकता है कि अरे ये तो कर नहीं सकता मैं, होता नहीं है। हाँ, जितना मंदिर में जाके दर्शन करके, अ, वो कथा, कथा कीर्तन का भाव होता है, उतना इस तरह से नहीं हो सकता है। पर ऐसे नहीं है कि कुछ भी नहीं हो सकता है, कि ये परिस्थिति विपरीत है, पर इस परिस्थिति में भी हम भक्ति कर सकते हैं। तो हमारा मन हमेशा देखेगा अरे ये, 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 ये समस्या है, वो समस्या है, वो समस्या है, वो समस्या है। पर हमारे बुद्धि क्या है? The mind will look for things to complain about. The intelligence should look for things to be grateful for. कि जो हमारे जीवन में गलत है ये सब, उसके बारे में हमेशा मन देखेगा, ये खराब है, ये खराब है, ये खराब है। पर क्या अच्छा है अगर वो देखना है तो हमारी बुद्धि का इस्तेमाल करना है। और बुद्धि के, बुद्धि को प्रेरणा कैसे मिलेगी? प्रहलाद के उदाहरण को देखकर। प्रहलाद जैसे महान भक्तों का उदाहरण जब देखते हैं तो उनसे हमें प्रेरणा मिलती है कि किस तरह से हम भी हमारी भक्ति में हम आगे बढ़ सकते हैं।
और फिर इसके बाद में तो बार बार यहाँ पे क्या कर रहे हैं, भगवान अपने भक्तों का ही गुणगान कर रहे हैं। कुरुत्वां प्रेत्य कृत्यानि पितुः पूतस्य सर्वशः मद अंग स्पर्शा स्पर्शनेन अंग लोकान यास्यति सुप्रजः। तो बता अभी क्या रहे हैं, अभी एक तरह से प्रहलाद भी समझ रहे हैं कि भगवान अगर मेरा गुणगान इस तरह से कर रहे हैं तो भगवान मुझसे कुछ अपेक्षा कर रहे हैं। भगवान सोचेंगे कि क्या है कि प्रहलाद को वो राजा बनाना चाहते हैं, असुरों का राजा बनाना चाहते हैं कि सारे असुर भी सही मार्ग, धर्म के मार्ग पे लग जाए। तो अभी प्रहलाद के मन में कुछ चिंता होगी, तो वो कहते हैं कि क्या मैं इन असुरों के संग में रह के आ, मेरा भी, मेरे भी जो, मैं भी अस, असत्संग के कारण प्रभावित हो जाऊंगा? वो कहते नहीं। कुरु त्वं प्रेत्य कर्माणि, कि तुम अप्रेत कर्म, प्रेत कृत्यानि, कि अभी तुम जो अपने पिता के आ, और बाकी असुरों का जो अंतकर्म है वो कीजिए। पितु पुतस्य सर्वशः, अच्छी तरह से कर देना, पूरी तरह से। ऐसे मत सोचो कि ये असुर है तो उनका नहीं करना चाहिए, नहीं। और यह करते समय तुम दूषित नहीं होगे। क्यों? मद अंग स्पर्शन, मैंने तुम्हें स्पर्श, स्पर्श अनेन, मैंने तुम्हें स्पर्श किया है। आप सबने वो चित्र देखा होगा कैसे भगवान जो है नरसिंहदेव, वो सॉरी मैंने ये श्लोक दिखाया ही नहीं, कि भगवान जो है उन्होंने नरसिंहदेव ने प्रहलाद के सर पर हाथ रखा है। मद अंग स्पर्शन, स्पर्श जो किया है, लोकान यास्यति सुप्रजः। और इस तरह से तुम अगर राज्य करोगे तो सबका उद्धार होगा, तुम सारी प्रजा का उद्धार कर पाओगे। तो इस तरह से वो और आखिर बोलते हैं पितृयं च स्थाना स्थानम आतिष्ठ यथोक्तम ब्रह्मवादिभिः मय्यावेश्य मनस्तात कुरु कर्माणि मत्परः। पितृयं च स्थानमातिष्ठ, कि जिस स्थान पे, जिस सिंहासन पे तुम्हारे पिता बैठे थे, आतिष्ठ, आओ तुम बैठो उस पे। यथोक्तम ब्रह्मवादी भी, और जिस तरह से जो ब्रह्मवादी है, यहाँ पे ब्रह्मवादी का अर्थ मायावादी जैसे नहीं है, यहाँ पे जो जो शास्त्र जो है उनको ब्रह्म कहते हैं, शास्त्रों के वचनों के अनुसार जो जी रहे उस तरह से तुम जियो। और उसका सार क्या है? मद आवेश मनस्तात, हे तात, तात मतलब बड़ा स्नेहपूर्ण भाव, संबोधन का शब्द है वो। मद आवेश मन, मुझ में आप मन लगाओ, और कुरु कर्माणि मत्परः, और जो भी कर्म है तुम मेरे लिए करो, मत परः, मुझे अपने जीवन का उद्देश्य बनाओ, और इस तरह से तुम जिम्मेदारी स्वीकार करो। तो यहाँ पे एक तरह से भगवान क्या कर रहे हैं, प्रहलाद को बता रहे हैं कि तुम जो अभी तक कर रहे हैं वही तुम्हें करना है। तुम अभी तक मेरा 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 स्मरण कर रहे थे वही तुम करते रहो अभी, पर अभी तुम राज सिंहासन पर बैठ के मेरा स्मरण करो और मेरी सेवा करो। तो यहाँ पे जो अंत जो अंतिम उद्देश्य है, अभी हम सब सबके पास कोई राज्य सिंहासन नहीं होगा, पर हम सबका भी अम, आ, हमारी सबकी कुछ स्थिति है भौतिक जगत में। तो भगवान ये नहीं कह रहे कि तुम्हारी जो स्थिति है उसको तुम त्याग दो। तो एंगेज डिवोशन, एंगेज डिवोशन मतलब क्या है कि हम भौतिक जगत में रहो, keep your position, change your disposition, कि अपनी परिस्थिति जो है वैसे ही रखो, पर अपनी मनोवृत्ति जो है उसको बदल दो। मनोवृत्ति क्या है कि सेवा भाव कहते हैं, उसका मतलब क्या है कि जो भी परिस्थिति हमारे जीवन में आती है, how can I serve Krishna in this situation, कि ठीक है कोई भी परिस्थिति क्यों ना आ जाए हमारे जीवन में, इस परिस्थिति में मैं भगवान की सेवा कैसे कर सकता हूँ। अगर वो सेवा भाव रखेंगे तो हमारे जीवन में कितनी भी विषम परिस्थिति क्यों ना आ जाए, भगवान हमें मार्गदर्शन देंगे। भगवान ने जो है Prahlāda को बताए थे कि तुम इतनी भीषण परिस्थिति से गए हो, तुम्हारे जान पे खतरा था, फिर भी तुम भक्त रहे, अभी तुम्हें खतरा नहीं, अभी तुम्हारे पास समृद्धि है, पर इसमें भी तुम अपना मन मुझ में लगाओ और तुम मेरी सेवा करते रहो। तो ये जो है, अगर ये सवाल हम रोज, अभी रोज सुबह उठेंगे, आज मुझे इस दिन में भगवान की सेवा करने का मौका है, आज मैं भगवान की सेवा कैसे कर सकता हूँ, ये भाव रखेंगे तो ये क्या है, सर्विस एटीट्यूड जो है, सर्व सेवा भाव है, यह हमारे, it will become the light of our life, यह हमारे जीवन की रोशनी बन जाएगी। कितनी भी विकट परिस्थिति क्यों ना आ जाए हमारे जीवन में, कितना भी अंधेरा क्यों ना आ जाए, यह इसके द्वारा हमारे जीवन में रोशनी हमेशा रहेगी। कभी-कभी ये रोशनी अरे बड़ी विशाल होगी, हमें कई मीलों तक आगे दिखेगा कैसे मैं भक्ति करने वाला हूँ। कभी-कभी जो रोशनी जो होगी एक छोटी सी एक टॉर्च के समान हो जाएगी, क्योंकि ऐसी परिस्थिति इतनी सारी विकट आ जाएगी हमारे जीवन में, मैं क्या करना है मुझे, कैसे आगे बढ़ना है मुझे। पर अगर सेवा भाव रखेंगे तो क्या है, ठीक है इस परिस्थिति में मैं क्या कर सकता हूँ, कि एक चीज कर सकता हूँ, एक चीज कर सकता हूँ, एक चीज कर सकता हूँ। तो समटाइम्स देखो flood light, sometimes flash light. Flood light मतलब क्या होता है, जैसे अभी क्रिकेट में डे नाइट मैचेस होते हैं तो कहते हैं बड़ा ऐसी ज्योति होती है और उससे क्या है काफी समय तक रोशनी, काफी जगह तक रोशनी जाती है। तो वैसे ही सेवा भाव से हमें दिखेगा कि अच्छा मुझे ऐसी सेवा करनी है, आगे बढ़ना है। और कभी-कभी क्या होगा, नहीं फ्लैश लाइट छोटे से एक दो कदम आगे दिखेंगे, पर वो एक कदम आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा, वो रोशनी से एक और कदम आगे दिखेगा। इस परिस्थिति में मैं भगवान की सेवा कैसे कर सकता हूँ, मत पराहा कुर्वन्ति मत परा, वो भाव रखेंगे तो कितनी भी विकट परिस्थिति क्यों ना आए हमारे जीवन में, भगवान जरूर हमें उस परिस्थिति से आगे ले जाएंगे। तो यह जो है, ये जो शास्त्रों में बताया गया, ये केवल कहानियां ही नहीं है कि Prahlāda को इतने संकट आए और उससे भगवान उन्हें लेके गए और अभी भगवान उन्हें दर्शन दे रहे हैं। वास्तव में हमारे जीवन में भी हम देखेंगे तो हमारे जीवन में भी बहुत से संकट पहले आए हैं और हम सब उनके पार गए हैं। So Krishna has not brought us so far to abandon us now. हम हमारे जीवन में बहुत सी समस्याओं से परे गए हैं। तो just as Krishna carried us, भगवान हमारा त्याग नहीं करने वाले हैं, carried us through our past problems, he will carry us through our present and future problems. तो इस तरह से भक्त क्या होता है कि हमारे भविष्य, हम कभी कभी लगता है कि अरे अभी मेरे जीवन में इतनी समस्या है, कैसे इसका सामना करूंगा मैं। और हाँ, बहुत समस्या हो सकती है, पर अगर हमारे भूतकाल में देखेंगे तो हम बहुत ही समस्या आई, आई है हमारे भगवान जीवन में। तो ठीक समस्या आई है, कुछ भगवान ने बुद्धि दी और समस्या का हम सामना कर पाए। जैसे वास्तव में हमने खुद नहीं किया है, वो हमने खुद प्रयास किया है, पर भगवान ने भी मदद की है। तो भगवान अब तक अनेक जन्मों से हम इस भौतिक जगत में भ्रमण कर रहे हैं, भगवान ने हमें यहाँ तक लाया है। यहाँ तक लाने के बाद अभी भगवान, अभी हम भगवान के भक्तों के संग में हैं, थोड़ी बहुत भक्ति कर रहे हैं। तो एक तरह से अगर हम भौतिक जगत का हमारा अस्तित्व है, उसको अगर हम मैराथन कहते हैं, मैराथन आप जानते हैं लंबी दौड़ होती है। तो अभी इन अगर हम भक्तों के संग में हैं, डिवोटी एसोसिएशन मतलब क्या है, it is the final lap of the marathon. ये हमारे भौतिक जगत का फाइनल लैप है, आखिरी दौड़ है अभी। और इस आखिरी दौड़ तक भगवान हमें लेके आए हैं। तो यहाँ पे लाकर भगवान हमें छोड़ने वाले नहीं हैं। अगर हम बस श्रद्धा रखेंगे तो क्या होगा, जरूर भगवान हमें अंत तक जरूर ले जाएंगे। तो जब Prahlāda को जो आश्वासन दिया है वो वास्तव में हमें भी आश्वासन है वो कि कुर्वन्ति मत्परः, कि आप जो भी कार्य कर रहे हो वो मेरे सेवा भाव में करो और जरूर आपका भी उद्धार हो जाएगा। तो सारांश में आज हमने चर्चा की कि ये छह श्लोकों पे, तो चार श्लोकों पे प्रधान चर्चा की और आखिरी दो श्लोक जो है Prahlāda को बता रहे थे किस तरह से भगवान का हृदय व्यक्त हो रहा है। और भगवान Prahlāda इसमें इन छह श्लोकों में पहला श्लोक और आखिरी दो श्लोक वो डायरेक्टली Prahlāda को बोल रहे हैं और बीच में तीन श्लोक Prahlāda के माध्यम से हमको बता रहे हैं। पहले श्लोक बताते हैं कि Prahlāda तुम अपने पिता का कल्याण मत करो, पिता का क्या तुम्हारा 21 पीढ़ियों का उद्धार हो जाएगा कि तुम इतने महान भक्त हो। और बीच में तीन, अगले तीन श्लोक क्या है, भगवान अपने भक्त का गुणगान कर रहे हैं। भक्त जो है वह किसी की, किसी के प्रति हिंसक या ईर्ष्या भाव नहीं रखते हैं। भक्त हमेशा सबका कल्याण चाहते हैं, भक्त हमेशा समदर्शी रहते हैं। और अगर उन भक्तों का हम आदर करें, भक्तों का उदाहरण हमारे जीवन में लाने का, के अनुसार हमारे जीवन जीने का प्रयास करेंगे तो हम सबका भी उद्धार हो जाएगा। और फिर भगवान प्रहलाद को बताते हैं कि अगर आप इस तरह से भक्ति करोगे, मेरा स्मरण करते हुए अपने कर्तव्य पूरे करो, अपने पिता के अंत संस्कार करो, राज सिंहासन पर बैठो, तुम्हारा कल्याण होगा, क्योंकि तुम मेरे स्पर्श से शुद्ध हो गए हो और तुम तुम्हारा तुम दुनिया का उद्धार करोगे और तुम तुम्हारा भी उद्धार हो जाएगा। तो हमें भगवान, हमें ये ऐसे भगवान जिस तरह से प्रहलाद से आदान प्रदान कर रहे हैं, उससे तीन चीजें हमें दिखती है कि भगवान भक्त से कितना प्रेम करते हैं और भगवान अपने भक्तों की महिमा हम सबको बता रहे हैं और भगवान बता रहे हैं कि हम भी इसी तरह से भक्त बन सकते हैं और भगवान हम सबसे भी उसी तरह से प्रेम करना चाहते हैं और इसीलिए भक्तों की महिमा देख दिखाकर वो हमें भक्तों का उदाहरण बता रहे हैं कि हमें किस तरह से भक्ति करनी है। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री नरसिंहदेव भगवान की जय, श्री प्रहलाद महाराज की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। तो प्रश्नोत्तर के लिए समय है क्योंकि पौने नौ हो गए ऑलरेडी.
एक दो लेंगे प्रभु जी?
Yes, I am fine. Yes, thank you.
धन्यवाद प्रभु जी, आपने बहुत सुंदर तरीके से आज नरसिंह भगवान के प्राकट्य दिन पर उनका मनोभाव भी हमें बताया और किस प्रकार से प्रहलाद महाराज के चरणों पर, चरण चिन्हों पर चलते हुए हमें भगवान की भक्ति करनी चाहिए। तो, तो किसी का प्रश्न है तो हाथ भी ऊपर कर सकते हैं। चैट बॉक्स में मेरे पास कुछ प्रश्न है प्रभु जी।
Yes.
आ, पहला प्रश्न है कि आपने जो सबसे पहले मुद्दा बताया था कि blessing before seeking, but sometimes it happens that there is seeking from our side but there is no fulfilling.
<laughs> Yes, true.
खास करके कोविड के चक्कर में कुछ भक्त रहते हैं कि कुछ सीरियस होते हैं, फिर हम कई सारी प्रार्थनाएं अर्पण करते हैं, लेकिन फिर भी जो हम चाहते वो नहीं होता है। तो फिर क्या भगवान हमारी प्रार्थनाओं को नहीं सुन रहे हैं? तो उनसे आ,
हाँ, ऐसे है कि जब हम ऐसे उदाहरण देखते हैं कि भगवान किसी भक्त को मांगने के पहले आश्वासन देते हैं कि ये हो जाएगा, और हम कहते हैं मैं तो इतनी प्रार्थना कर रहा हूँ पर मुझे ये कुछ नहीं हो रहा है, तो ऐसे क्यों है? इसमें क्या है, दो महत्वपूर्ण चीजें हैं कि Krishna's love is both universal and personal. भगवान सबसे प्रेम करते हैं और इस तरह से यूनिवर्सल है, हर एक जीव से भगवान का प्रेम है, भगवान का कृपा सब पे होती है। पर पर्सनल मतलब हर एक व्यक्ति से भगवान का एक व्यक्तिगत रूप से संबंध है, और वो व्यक्तिगत संबंध का मतलब यह है कि वो व्यक्तिगत परिस्थिति में अलग-अलग अलग अलग प्रकार की सुविधा या अलग अलग प्रकार का का, का आदान प्रदान भगवान करते हैं। तो शास्त्रों में उदाहरण है किस तरह से कि अभी अर्जुन जो चौथवें दिन, चौदहवें दिन में जब जयद्रथ का वध करने के लिए तुले हुए थे तो वो कर नहीं पा रहे थे, तो भगवान ने स्वयं हस्तक्षेप किया और उनको मदद की वो सूर्य को ढककर। पर उसी महाभारत में पिछले दिन, पिछले दिन यह भी वर्णन है कि अभिमन्यु अकेले चक्र में फंस गए थे और अभिमन्यु का वध हो गया। तो ultimately one aspect of accepting God's mastery is to accept God's mystery. कि कि मास्टरी मतलब अगर हम समझते हैं कि भगवान मेरे स्वामी हैं, भगवान भगवान मेरे प्रभु मेरे प्रभु है, मेरे स्वामी हैं, तो इसका मतलब क्या है कि भगवान किस तरह से कार्य करते हैं वह एक रहस्य होता है, मिस्ट्री होता है। हम कभी इसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि मैं अगर ये प्रार्थना करूंगा तो इसका मुझे फल मिलेगा ये इस तरह से। अगर हम नो प्रेयर गोज वेस्ट, पर भगवान हमारी प्रार्थनाओं की पूर्ति किस तरह से करेंगे वह बताना हमारे नियंत्रण में नहीं है। और इसलिए हमें एक तरह से ये समझना है कि ये पहली चीज बताई कि हमारा फाउंडेशन जो है कि there is always a mystery in God's actions, कि ऐसे नहीं है कि मैं ये करूंगा तो भगवान कोई मशीन नहीं है, मैंने ये पूजा की, मैंने ये व्रत किया तो अभी भगवान ये पूरी करते, पूर्ति कर देंगे। भगवान क्या देखते हैं कि भगवान हमारे परम हित चिंतक हैं। और इसलिए कभी-कभी हमको ऐसा लगता है कि ये परिस-, ये, ये जो परिस्थिति है या ये जो भी समस्या मेरे जीवन से निकल जाएगी तो मेरे लिए अच्छा हो जाएगा। और हाँ, सकता है, हो सकता है वो अच्छा हो, पर हो, ये भी हो सकता है कि शायद वो हमारे इतना अच्छा ना हो। तो इसलिए हमें पता नहीं है। तो जब हम भगवान पे श्रद्धा करते हैं तो श्रद्धा दो चीजों से होती है। एक है कि भगवान का is, is, is his strength and his wisdom, कि भगवान का ये शक्ति है कि वो हमारे जीवन में जो भी समस्या है उसको निकाल सकते हैं। पर अगर वो समस्या नहीं निकाल रहे हैं तो उसका जरूर कोई उद्देश्य है, कोई, वो कोई कारण है उसका। और फिर हमें क्या करना है, ठीक है भगवान अगर समस्या नहीं जा रही है तो कृपया आप मुझे शक्ति दीजिए कि समस्या में भी मैं जो है आपकी सेवा कर सकूं, जो मेरा कर्तव्य है कर सकूं। तो sometimes, sometimes removing the problem is the way and sometimes the problem is the way. कैसे संभव है ये? मान लीजिए अगर हम कोई, कोई व्यक्ति, हम ट्रक चला रहे हैं, गाड़ी, गाड़ी चला रहे हैं, उसमें एक पेड़ गिर गया है तो उसके कारण हम आगे नहीं बढ़ रहे, तो ये बाहर दृष्टि से कोई आके पेड़ निकाल देगा तो हम आगे बढ़ सकते। तो removing the problem is the way, व्यक्ति को निकालना ये यही मार्ग है। पर मान लीजिए कोई छोटा सा बेबी बर्ड, जो, जो पक्षी है, उसका जो बालक है, जो शिशु है, उसका छोटा सा शिशु, वह कि वो एक व्हाट इज द शेल जो अंडे के अंदर बंद है वो, और अभी उसको बाहर निकलना है, तो अभी वही पंछी को खुद तोड़ के निकलना पड़ता है बाहर। अगर उसके निसर्ग में कोई भी पंछी अगर फंसा होता है तो माता पिता उसके, वो उसको तोड़ते नहीं है। कोई व्यक्ति आके तोड़ेगा तो शायद वो पंछी बाहर निकल जाएगा, उसको फ्रीडम मिल जाएगा, पर उसको फैसिलिटी नहीं होगा फ्रीडम, उसको मुक्ति हो जाएगी ये बंधन से, इस अंडे के अंदर से मैं बाहर आ गया हूँ। पर अंडे के बाहर, बाहर आकर जो जीवन है उसको उड़ना है, उसके लिए उसके पंछियों में शक, उसके पंखों में शक्ति नहीं होगी, पैरों में शक्ति नहीं होगी चलने की। तो शक्ति कहाँ से आती है? वो खुद झगड़ने से, युद्ध करने से, खुद वो जब अंडे को तोड़ के बाहर आता है तो शक्ति आती है। तो कभी-कभी हमारी जो प्रार्थनाएं होती है वो कैसे होती है कि हमारे रास्ते में एक पेड़ गिरा हुआ है, भगवान से प्रार्थना करते हैं और वो पेड़ निकाल देते हैं, भगवान निकल जाता है वो। पर कभी-कभी शायद हमारी समस्या ऐसी होती है कि वो अंडे को हमें ही तोड़ना है, हमें ही। तो हमारा ये अंडे का क्या मतलब है? हमारे जीवन की कुछ we all have some conception of life. जीवन क्या है, जीवन में मुझे क्या करना है, उसकी संकल्पना है हम सबकी। तो उस संकल्पना से हमें निकल के और और बड़ी संकल्पना प्राप्त करनी है हमारे जीवन की। So God's plan for our life is far grander than our plan for our life. भगवान की जो हमारी जीवन के लिए योजना है, हमारी योजना से बहुत बड़ी है। तो, तो हमारी योजना जो है वो एक तरह से अंडे में मुझे सुखी रहना है, अंडे से बाहर निकलना है, ठीक है, दोनों हो सकता है। कभी जो, जो बछड़ा बहुत छोटा होता है तो उसी के लिए वो पहले तभी वो अंडा जो है एक संरक्षण देता है। वैसे बछड़ा बड़ा होता है तो अंडा अभी वो उसको संकुचित करता है, तो उसको तोड़ना है वो। पर ये तोड़ने के लिए अगर, अगर वो कोई मदद उसको खुद ही प्रयास करना है, तो कभी-कभी हमारे जीवन में ऐसी समस्या होती है कि वी नीड टू ग्रो, और तभी इसीलिए ये, ये अंडा क्यों नहीं टूट रहा है, ये समस्या क्यों नहीं जा रही है। वास्तव में the problem is the way. वो समस्या का संघर्ष करने में ही हमारी वृद्धि होगी, और फिर जो वृद्धि जो हो जाएगी तो वो समस्या अपने आप उसका सामना हो जाएगा। ओके
हाँ, और एक प्रश्न है प्रभु जी कि आ, हम तो प्रहलाद महाराज जैसे शुद्ध भक्त तो नहीं है, तो हमारे जीवन में कभी कुछ रॉन्ग चीजें होती है तो हम लोग उसे हमारे पास्ट कर्म के साथ रिलेट करते हैं कि मैंने कुछ किया रहेगा कर्म, उसकी प्रतिक्रिया के रूप में मुझे ये भुगतना पड़ रहा होगा।
जी
तो फिर उस प्रक-, उस समय हमने किस प्रकार से नरसिंहदेव का, अ, शेल्टर लेना चाहिए? क्या फिर वो हमारे फ्री विल में, हमारे जीवन में, अ, हस्तक्षेप करेंगे?
देखिए, ये क्या हमारे तो हम शुद्ध भक्ति तो नहीं है, तो इसलिए हमारे जीवन में जो हो रहा है वो सब पूर्व कर्मों से ही हो रहा है, क्या भगवान हस्तक्षेप करेंगे? तो हमें समझना चाहिए कि इसी प्रार्थना में भगवान बताते हैं, भगवान के बारे में प्रहलाद बताते हैं कि भगवान आप भक्तवत्सल हो, पर आप कृपण वत्सल भी हो। जो भौतिकवादी मानसिकता है उनके भी आप कल्याण करने वाले हो, आप कृपण वत्सल हो। तो इसका मतलब ये है कि भगवान का प्रेम जो है वो सबके प्रति है। सुहृदम सर्वभूतानाम, सबके प्रति वो कल्याण करते हैं। तो ऐसे नहीं है कि जो व्यक्ति कर्म के नियमों के अधीन है उनके प्रति भगवान परवाह ही नहीं करते हैं। तो भगवान सबके प्रति परवाह करते हैं, भगवान परमात्मा के रूप में सबके हृदय में है। तो भले ही हमारे जीवन में जो हो रहा है कर्म के नियमों के अनुसार हो रहा है, पर कर्म के नियमों के ऊपर भगवान है, और कर्म के नियमों के अनुसार जो भी हो भी रहा है वो भगवान के अध्यक्षता, भगवान के अधीनता के, के, में ही हो रहा है। और इसलिए we are never outside the circle of God's love. तो भगवान का जो प्रेम है वो ऐसे नहीं है कि एक सर्कल है और उसके अंदर जो शुद्ध भक्त है उसके बाहर सब है। तो एक तरह से ऐसे है कि भगवान के प्रेम में सभी जीव है उस सर्कल में, और वो, वो जैसे हम भगवान से और प्रेम करने लगते हैं तो उसी, उसी सर्कल के, उसी वर्तुल के हम और अंदर अंदर आने लगते हैं, भगवान के और करीब आने लगते हैं। So even if what is happening to us is because of our past karma, it is still under the plan of Krishna. मया अध्यक्षेण प्रकृति, भगवान बताते हैं कि ये जो भी हो प्रकृति भी कार्य कर रही है वो मेरे अधीनता में ही कार्य कर रही है। So even if the, I, I'll conclude this, कि even if the bad things happening to us are due to our karma, Krishna can bring good even out of those bad things. तो इसलिए कभी भी हम, हम भगवान हमें ठुकराते नहीं है, भगवान हमें दूर नहीं कर देते हैं। हमेशा कितने भी हमारे कर्मों के कारण हमारे जीवन में परेशा-, परेशानी आ रही है, हम सदैव भगवान के आलिंगन में ही हैं, भगवान के प्रेम के, के वर्तुल में ही हमेशा है हम। Okay,
Okay, one one last question. भक्त स्वरूप प्रभु आपका हाथ सकते हैं।
हरे Krishna, धन्यवाद धन्यवाद Ram Prabhu ji, thank you very much.
Hare Krishna, हरे बोल रहे बोलिए।
Class तो प्रभु जी, मैं एक मेरा प्रश्न था, तो आपने बताया जैसे कि जैसे भक्त भक्तों के बीच में कभी कभार जो है, जैसे किसी भक्त से गुस्सा अगर रहता है मन में, तो हम हमारा चिंतन इतना ज़्यादा रहता है कि हम भगवान का दर्शन करने भी आते हैं तो हम भगवान का दर्शन नहीं कर पाते हैं और उसी के बारे में हमारा चिंतन आता है। तो कभी कभार ऐसा होता है कि प्रभु जी जैसे कि भक्तों के साथ भक्ति के रिलेशन के अलावा अगर बाई चांस प्रोफेशनल रिलेशन में भी हमारे पास ऐसा मौका आता है कि हम प्रोफेशनली भी उनके साथ जुड़ते हैं कोई चांस से, तो क्या होता है कि धीरे धीरे प्रोफेशनल रिलेशन की वजह से वो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि वो ज़्यादा दिन चलता नहीं है, कुछ होता है ऐसा कि तो बीच में बिगड़ जाता है, है ना रिलेशन। तो फिर बाद में हमें समझ में आता है उस, उस मतलब डिवोशनल रिलेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए हम फिर क्या करते हैं, प्रोफेशनल रिलेशन को जो है स्टॉप कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
है हमारे माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि ऐसा क्यों हो गया ना, वाई ही इज ना थिंकिंग लाइक दैट और why he is acting like that, है ना, मतलब ये सब क्वेश्चन आता है। तो ये चिंतन कभी बार हम चैंटिंग करते हैं तो तब भी आता है कि क्यों ऐसा किया, वो उसने भी मैं यही से, सेम चीज सुना है, मैंने भी सुना है, है ना, तो मतलब इस टाइप का थॉट आता है। तो क्या ये भी ये द्वेष है, मतलब गुस्सा तो नहीं आता बट एटलीस्ट ये आता है कि क्यों ऐसा हुआ है।
हाँ, बात सही है कि अगर हम भक्तों से भक्ति में संबंध रखते हैं तो अच्छा आसान चलता है अच्छी तरह से, पर अगर व्यवहारिक रूप में प्रोफेशनल संबंध आता है तो उसमें शायद कभी भक्त ऐसा बर्ताव कर देते हैं तो उससे हमें बहुत विचलित हो जाते हैं कि भक्त ऐसे कैसे कर कर सकते हैं। तो क्या है कि इसमें बड़ा विच-, ये विस्तारित शब्द विषय है ये, पर इसमें दो चीजें मैं बोलूंगा प्रधान रूप से कि <clears throat> devotion doesn't cancel the nature of the material world. कि केवल मैं भक्त हूं, आप भक्त हो, भक्त हो, इसलिए भौतिक जगत का स्वभाव परिवर्तित नहीं होने वाला है। और भौतिक जगत का स्वभाव मतलब क्या है? भौतिक जगत में कलह होगा, भौतिक जगत में कभी स्वार्थ आ जाएगा, भौतिक जगत में कभी मिसअंडरस्टैंडिंग, कभी-कभी गलत धारणाएं आ जाएगी। तो इसीलिए अगर हम भौतिक स्तर पे किसी पे आदान प्रदान कर रहे हैं तो फिर हमें उसके लिए अच्छी तरह से योजनाबद्ध पद्धति से वो कार्य करना चाहिए। तो और इसके लिए आदर्श उदाहरण है पांडवों का। पांचों पांडव भक्त थे और पांचों पांडव वो एक दूसरे के लिए जान देने के लिए भी तैयार थे। पर जब पांचों पांडवों का विवाह द्रौपदी से हुआ तो जब वो वापस अपने राज्य में आए तो सबसे पहले नारद मुनि उनसे मिलने आए। और नारद मुनि जब उनसे मिलने आए तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहानी बताई वो, वो कि दो असुर थे, सुंदर और उपसुंदर, और वो बड़े वो मित्र थे और उनको ऐसे वर मिला था कि कभी कोई भी उनका वध नहीं कर पाएगा, केवल एक ही व्यक्ति उनका वध कर पाएगा। वो क्या है, दूसरा व्यक्ति सुंदर उपसुंदर का वध कर सकता है, उपसुंदर सुंदर का वध कर सकता है। तो फिर वो सारे विश्व में हाहाकार मचाने लग गए। तो फिर बाद में क्या हुआ, देवताओं ने, ब्रह्मा जी ने इस तरह से एक अप्सरा बनाई तिलोत्तमा, और दोनों को, दोनों उसको देखकर उसके प्रति मोहित हो गए और दोनों ने एक दूसरे को झगड़ा किया और दोनों वध कर दिया।
और एक दूसरे का। और उन्होंने कहा पांडवों को नारद मुनि ने कि ऐसा तुम में भी हो सकता है, इसीलिए तुम्हें कुछ योजना बनानी चाहिए कि तुम द्रौपदी के साथ कैसे रहोगे। तो उन्होंने सब योजना बनाई। अभी नारद भी तो सन्यासी है, ये गृहस्थ है, तो उनके बीच में क्या वो कैसे जीने वाले हैं, उसमें हस्तक्षेप क्यों कर रहे हैं वो? ये हस्तक्षेप नहीं है, पर उनको चेतावनी दे रहे हैं वो। और फिर पांडवों ने बातचीत करके उन्होंने फैसला किया कि ठीक है, अगर ऐसे हो, अगर एक समय में द्रौपदी अगर एक पांडव के साथ हो गई, उस समय दूसरा पांडव वहां पे नहीं आएंगे, उनको उनकी उनका स्पेस देंगे, उनका प्राइवेसी देंगे वो। और वो उन्होंने बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो किया। और जब अर्जुन एक बार जब युधिष्ठिर के साथ पांडव, युधिष्ठिर के साथ द्रौपदी थी, और अर्जुन को कोई ब्राह्मण बोल रहा था कि मेरे, मेरे जो यज्ञ की सामग्री किसने चोरी की है, आप पहले क्या हो? तो अर्जुन के पास अपने जो शस्त्र थे वो उस कमरे में थे जहाँ पे युधिष्ठिर और द्रौपदी थे। तो अर्जुन वहां पे गए और फिर उन्हें वो लिया और अपनी सेवा की। पर उसके बाद में बोले कि अभी मैंने जो हमारा जो एग्रीमेंट था उसका मैंने उल्लंघन किया, इसलिए मैं एक साल वनवास में जाऊंगा। एक साल वनवास में उनका वो, वो कंडीशन था कैसे करना चाहिए। तो उसने बोला नहीं नहीं, तुमने अपने, तुमने मुझे डिस्टर्ब करने के लिए नहीं किया है ये, और वास्तव में मैं बड़ा भाई हूँ, बड़ा भाई तो पुता के समान होता है, बच्चा अपने कभी बच्चे, छोटा भाई बच्चे के समान होता है, तुम आ सकते हो, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। पर अर्जुन बोला नहीं, मैं जाऊंगा। तो अर्जुन एक साल के तभी वनवास में चले गए। यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि अगर हम व्यवहारिक स्तर पे कुछ कर रहे हैं, कार्य प्रोफेशनली कर रहे हैं, तो उसके लिए professional boundaries, professional agreements, professional code करना चाहिए। हर, हर, हर रिश्ते में श्रद्धा तो जरूरी ही है। We need to trust each other, but there is a difference between being trusting and being naive. कि विश्वास के बिना कुछ भी कार्य नहीं होता है, पर विश्वास का मतलब नहीं, ये नहीं है कि कोई भी, कोई भी प्रिकॉशन, कोई भी संरक्षण का मार्ग नहीं रखना चाहिए। नहीं, सभी पांडवों का एक दूसरे के प्रति श्रद्धा थी, पर वो जानते थे कि भौतिक जगत ऐसा है कि वो उसमें संसार दावान अल्लिद लोक, कभी भी ऐसे अग्नि आ सकती है। तो इसलिए यह हमें ही एक तरह से उसके चेताव, चेता, उसको, उसको जान के जान में रख, जानकर, जानकार रहते हुए हमें चौकन्ना रहकर जो ये सावधानी है वो बरतनी चाहिए। तो ये जो है, just because we are practicing devotees doesn't mean material nature will change its nature. So the more we are focused on Krishna, the more we transcend the rules of material nature. But the more we come in contact with the world, the more we need to have, need to respect the influence of material nature. जितने हम Krishna के करीब आ रहे हैं, अगर मान लीजिए कोई, कोई वृंदावन में सब कुछ संन्यास लेके कोई एक छोटी सी, वो छोटी सी पत्थर की शिला बना रहे हैं वहां पे, और पत्थर की शिला को पत्थर का एक भगवान का रूप बना के वहां पे पूजा कर, पूजा कर रहे हैं, तो वो भौतिक जगह से कुछ संबंध नहीं है, वहां पे कोई झगड़ा होने वाला नहीं है। पर कोई एक विशाल मंदिर बना रहे हैं और उसमें बहुत सा, बहुत सी धन संपत्ति, बहुत सी सामग्री है, बहुत से समुदाय, तो मंदिर के मैनेजमेंट के लिए भी पॉलिसीज चाहिए। तो फिर हम व्यवहारिक, जितना हम भौतिक जगत के करीब आ रहे कोई कार्य करने में, उतना हमें नियमितता का पालन करना चाहिए। तो इसलिए वो नहीं करेंगे तो ऐसे, so trust is required, no doubt, विश्वास चाहिए। पर क्या है, कभी-कभी हम, हम सोचते हैं कि क्योंकि हम भक्त हैं तो हमें कोई भी सावधानी बरतने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे नहीं है कि हम दूसरे भक्त पे विश्वास नहीं कर रहे हैं, पर वास्तव में हम क्या कर रहे हैं, तो अगर हम बोले कि नहीं कि भक्तों के बीच में कोई प्रोफेशनल डीलिंग होनी ही नहीं चाहिए, तो ऐसे भी जरूरी नहीं है कि प्रोफेशनल डीलिंग नहीं होनी चाहिए। शायद हो सकता है कि दो भक्त अच्छे से काम कर सकते हैं, पर अगर हम प्रोफेशनल डीलिंग्स कर रहे हैं तो do professional dealings professionally, not devotionally. Do devotional dealings devotionally, do professional dealings professionally. तो अगर हम ये जो है भौतिक जगत का प्रभाव हर जगह पे होता है, और जितना हम भौतिक प्रकृति के साथ कार्य कर रहे हैं उतना प्रभाव अधिक होता है। तो इसीलिए ये हम, अ, हमें ये चौकन्ना रहना जरूरी है। क्या does it answer the question?
Yes. Yes.
So thank, thank you very much for those thoughtful questions. I think there are some comments also. Prerna Ratanimati, thank you. Happy to be of service. Thank you for your comment. And thank you, Krishna Prabhu and Shikshashtakam Prabhu, for this opportunity to serve. Shri Narasimhadev Bhagwan ki jai. Shri Narasimha Chaturdashi Maha Mahotsav ki jai. Srila Prabhupada ki jai.
श्रीमान Chaitanya Charan Prabhu की जय।
Gaur Bhaktivinoda ki jai. Nitai Gaur Premanande.
Thank you so much Prabhu ji for your enlightening class and enlightening question answers. ऐसा लगता है और भी प्रश्नोत्तर चलते रहे, लेकिन हमारे पास समय की पाबंदी है, लेकिन जरूर हम अगले किसी सत्र में आपसे मिलेंगे। हरे Krishna, thank you.
Hare Krishna.